कि काल पुरुष की कुंडली को यदि हमने इग्नोर किया तो हम सब कुछ इग्नोर कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए मेरा बुध जो है वो पंचम भाव में है। अगर मैं कहूं मेरा बुध पंचम भाव में है, तो क्या मेरी बुद्धि लर्निंग से जुड़ेगी, जो कि फिफ्थ हाउस का डोमेन है? आंसर आएगा यस। हितेश का बुध यदि पंचम भाव में है तो क्या हितेश की बुद्धि जो है वो पंचम भाव से जुड़ेगी? आंसर आएगा यस। तो अभी तक हम सिर्फ इस बात का विचार कर रहे हैं कि बुद्धि जो है, यानी कि बुध जो है वो कौन से भाव से जुड़ा है, तो उत्तर आ रहा है कौन, क्या पंचम भाव से जुड़ा है। लेकिन लग्न जो है ना, जब हम किसी लग्न में आ जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये मीन लगन में आ गया, तो मीन लगन में बुध पंचम भाव में किस राशि में आ जाएगा? कर्क राशि में आ जाएगा।
कर्क राशि।
मेरी जन्म कुंडली में बुध जो है पंचम भाव का, वो किस राशि में आ जाएगा? धनु राशि में आ जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि आज हमने चंद्रमा को क्यों इतना मतलब इंपॉर्टेंट समझा और क्यों आज का जो वीडियो है हम चंद्रमा को लेकर बना रहे हैं, क्यों मैं आज तुम लोगों के साथ में चंद्रमा के सीक्रेट शेयर कर रहा हूं, उसके पीछे एक रीजन है। जब काल पुरुष कुंडली का दशम भाव जो हमारे संपूर्ण कर्म को दर्शा रहा है, जब हम उसकी बात करते हैं तो काल पुरुष कुंडली में दशम भाव को पूर्णता प्रभावित करने वाला भाव कौन सा है?
वो तो सामने।
Fourth house. इसका अर्थ यह है, तुम सभी लोग इस बात को जानते हो कि किसी भी भाव को पूर्ण रूप से प्रभावित करने वाला यदि कोई भाव है तो वो ठीक उसके सामने है, राइट? भाई आपको प्रभावित कौन करेगा? वो लोग जिनसे आप मिलेंगे या जो आपका लाइफ पार्टनर होगा। आपके धन को प्रभावित कौन करेगा? जो सामने वाले का धन है। आपके भाग्य को प्रभावित कौन करेगा? आपका पुरुषार्थ करेगा, जो एफर्ट्स आप करोगे। तो इसी प्रकार जो टेंथ हाउस है, जो हमारा कर्म है ना, वो हमारा मनस है, मनस। और ये जो मनस है ना, इसका डोमेन बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा भी है और बहुत तेज भी है। इसे तुमने देखा होगा कि अगर मैं तुमसे कहूं कि इस दुनिया में सबसे तेज गति किसकी है, तो तुम ये नहीं कहोगे जी बुलेट ट्रेन की है, तुम ये नहीं कहोगे जी प्लेन की है, आप ये नहीं कहोगे जी सुपरसोनिक जेट की है। उनको भी एक लिमिटेड टाइम चाहिए वहां पहुंचने में। लेकिन अगर मैं कहूं कि अभी के अभी तुम्हें चांद पे पहुंचना है, तो तुम्हारा मन एक सेकंड नहीं लगाएगा, विद इन मिली सेकेंड्स जो है वो चांद पे जाए, चला जाएगा। The fastest moving planet on earth and the fastest moving entity in our birth chart, हमारी जन्म कुंडली में, इस समस्त संसार में फास्टेस्ट मूविंग इज चंद्रमा, मून, राइट? तो मून जो है वो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लैनेट बन जाता है। अगर मैं कहूं कि मतलब कोई गाड़ी चला रहा है तो मलव गाड़ी चला रहा था सौ की स्पीड पे, तो मलव गाड़ी को कंट्रोल कर पा रहा था। मलव ने गाड़ी जो है वो 200 की स्पीड पे चला दी, तो अब मलव की गाड़ी जो है वो थोड़ा डिसबैलेंस होने लगी, 200 की स्पीड है ना।
हम्म। हम्म।
अब मैं कहूँ मलव 300 की स्पीड पर अपनी गाड़ी को ले गया, तो अब पता होगा क्या, अब मलव गाड़ी को नहीं चला रहा, गाड़ी मलव को चला रही है। फर्क है दोनों में, है ना।
दोनों में फर्क है।
तो दशम भाव को प्रभावित करने वाला एक ही भाव है, वो है चतुर्थ भाव। और नैसर्गिक काल पुरुष की कुंडली में चतुर्थ भाव को रूल करने वाला ग्रह कौन है? वो चंद्रमा है।
चंद्रमा।
इसलिए चंद्रमा वो ग्रह है जो आपकी जन्म कुंडली में कहीं भी बैठा हो, कहीं भी बैठा हो, वो आपके कर्म को प्रभावित करेगा ही करेगा। ये ध्यान रखना है बात। आपको कहीं भी ये चीज, इनफैक्ट आप अगर वेस्टर्न Astrology में जाओगे ना, तो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स जो हैं, जो वेस्टर्न Astrology के पास भी, उनके पास भी अपने अपने कुछ टूल्स हैं, अपने कुछ टिप्स हैं जिनके थ्रू वो बर्थ चार्ट को रीड करते हैं। तो जिस प्रकार हम तो हर घर की व्याख्या करते हैं, भाई सेकंड लॉर्ड कहाँ है, टेंथ लॉर्ड कहाँ है, टेंथ हाउस का क्या हाल है, सेकंड हाउस का क्या हाल है। वो लोग कहते हैं कि हमारे लिए तीन एंटिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका लग्न, आपके लग्न का स्वामी, आपका सूर्य, आपका चंद्र। तो लग्न का स्वामी, सूर्य और चंद्र, इसके बेसिस पर वो आपकी पूरी पर्सनैलिटी का आकलन कर डालते हैं। आपका पूरा पूर्ण चरित्र चित्रण जो है आपका, वो तीन उसके बेसिस पर हो जाता है, आपका लग्न लॉर्ड, आपका सूर्य, आपका चंद्रमा, राइट।
सूर्य चंद्रमा।
तो चंद्रमा वो ग्रह है जो आपके कर्म, कर्म को पूर्ण रूप से प्रभावित करने का सामर्थ्य रखता है। सामर्थ्य है इसके पास, मतलब it can completely change your profession. मतलब आप, आपके प्रोफेशन को ये पूरा अप ले जा सकता है, पूरा डाउन पे ले जा सकता है। एक इकलौता ग्रह। You need not to have many planets. और यदि आप राहु केतु के डोमेन को समझेंगे, राहु केतु का विचार यदि आप करेंगे, तो राहु केतु का विचार जो है आप दो रूप से कर सकते हैं। क्या? एक तो है उसका स्थूल रूप। स्थूल रूप क्या है? मैं कहूंगा राहु क्या है? ऑब्जर्वेशन है। केतु क्या है? इंटेंट है। तो ऑब्जर्व और इंटेंट के रूप में आपने दोनों ग्रह डिफाइन कर दिए। लेकिन जब आप इसकी सूक्ष्मता पर जाओगे तो राहु क्या है? राहु क्या है? राहु चिंतन है, राहु चिंतन है। और केतु क्या है? केतु भाव है।
भाव।
अब चिंतन और भाव ये दो ऐसी चीजें हो गई जिनको आप देख नहीं सकते, सूक्ष्म है। अब आपको, आपको क्या पता मेरा भाव क्या है, मैं किस इंटेंट के साथ ये क्लास ले रहा हूं, कोई नहीं जानता ना, मैं जानता हूं। इसलिए जब आप चंद्रमा को देखेंगे तो चंद्रमा की जो एक बैड कंडीशन होती है, बैड कंडीशन यानी कि चंद्रमा की बुरी अवस्था, वो क्या है? वो चिंता है। चिंता,
ता।
अब चिंता जो शब्द है ना, उसमें से आ हटा दो आप और ना रख दो वहाँ पर। आ हटा दिया, ना रख दिया, अब वो क्या बन गया? चिंतन।
चिंतन।
चिंतन आवश्यक है, चिंता आवश्यक नहीं है। चिंता क्या करेगी? चिंता डैमेज कर देगी चीजों को, लेकिन चिंतन क्या करेगा?
नष्ट।
चिंतन जो है चीजों को ठीक कर देगा। चिंतन का एक रूप जो है वो एनालिसिस भी है कि भाई हम एनालाइज कर रहे हैं, सिचुएशन को एनालाइज कर रहे हैं। तो basically we are doing a चिंतन। तो चंद्रमा वो ग्रह है <clears throat> एक्सक्यूज मी, जो आपके कर्म को पूर्णता प्रभावित करता है। कर्म क्या है? कर्म शनि है।
शनि।
शनि के रूप कितने हैं? अगर मैं आपसे कहूं तो कर्म के कितने रूप हैं? अब आप कहोगे संचित प्रारब्ध क्रियामान, ठीक है। संचित प्रारब्ध और क्रियामान तो कर्म के तीन रूप हो गए, लेकिन कर्म की तीन परिभाषा क्या है? Like these are the form of karma, form, ठीक है, इस तरीके का। लेकिन टाइप ऑफ कर्मा क्या है?
बहुत
कर्म जो शेप लेता है वो तीन तरीके से शेप लेता है। हम कहते हैं मनसा वाचा कर्मणा।
वाचा करना।
मनसा वाचा कर्मणा।
वाचा।
एक वो कर्म जो हम मन से कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि यार मलव जो है, मलव के, मलव को मुझे ये चीज देनी है, ठीक है, मैं मन से विचार कर रहा हूं, दैट इज अ मनसा कर्म, मैं मन से कर रहा हूं उसको, अभी कहीं और नहीं आया। वाचा कर्म, अभी मैं पढ़ा रहा हूं तुम लोगों को, मेरी वाणी जो है कर्म कर रही है, वाचा कर्म, ठीक है। अब मनसा का भी अफेक्ट है, वाचा का भी अफेक्ट है, यानी कि वाणी का भी अफेक्ट है।
हम्म।
भाई किसी को मेरी वाणी बहुत अच्छी लगेगी, वो सुनेगा आराम से बैठ के, ये व्यक्ति कोई बात कह रहा है इसको सुन लेते हैं। कोई व्यक्ति जो है उसको हो सकता है मेरी वाणी अच्छी ना लगे, उसको बुरी लग जाए, वो क्या कहेगा, यार बड़ा बेकार आदमी है, बहुत गलत सलत बोल रहा है, ठीक है।
हम्म।
बट कर्म तो हो रहा है ना, वाचा। एंड थर्ड इज कर्मना, यानी कि जो चीज मैं तुम्हें बता रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि भाई इसको मारना पीटना नहीं है, ये मार पीट गलत बात है, तो ये वाचा तक है। लेकिन जब कुछ ऐसा हो रहा है तब जाकर मैं उसको रोक भी रहा हूं, तो अब ये कर्मणा में आ गई।
बिल्कुल फिजिकल एक्शन।
तो तीन फॉर्म जो है कर्म, कर्म की, वो समझ के रखिएगा, मनसा वाचा कर्मणा। इन तीनों फॉर्म्स को अगर कोई प्रभावित करता है, दैट इज योर मून, चंद्र प्रभावित करता है, क्योंकि आपके मन में सबसे पहले जो विचार उत्पन्न होता है वो आपके मन में होता है। वो विचार जो है वो किस कारण से आया? किसी इंटेंट के कारण से आया। तो सबसे पहली चीज क्या आई? भाव आया, एक इंटेंट आया। इंटेंट बैड भी हो सकता है, इंटेंट गुड भी हो सकता है। वो इंटेंट क्या करेगा? एक विचार को जन्म देगा। विचार क्या करेंगे? विचार एक कर्म को जन्म देंगे। कर्म किस चीज को जन्म, जन्म देगा? कर्म किसी ना किसी रिजल्ट को जन्म देगा, जो या तो हमारे फेवर में होगा या हमारे अगेंस्ट होगा।
अगेंस्ट होगा।
इसलिए शुरुआत हुई कहां पे? इंटेंट के साथ हुई। इंटेंट क्या था? इंटेंट था केतु। वो इंटेंट आया कहां सबसे पहले? मन में आया। इसलिए जो मन का डोमेन है ना, वो असीमित है, उसकी कोई सीमा नहीं है।
मन नोज नो बाउंड्री, या अंग्रेजी में कहें तो मून नोज नो बाउंड्री। मुझसे बहुत से लोगों ने प्रश्न किया है, बहुत से लोगों ने प्रश्न किया है कि जी एक ग्रह कौन सा है, एक ग्रह। देखो मेरे को कोई बहुत ज्यादा ज्ञान नहीं है, मुझसे बहुत ज्ञानी ज्ञानी लोग रखे हुए हैं, ठीक है, लेकिन मेरी जो अपनी एक थ्योरी कहती है, मेरा जो अपना एनालिसिस कहता है, वो ये कहता है कि आपका जीवन में कोई भी ग्रह बैलेंस हो ना हो, आप जीवन में किसी भी ग्रह पर काम करें ना करें, you have to you have to balance your moon. If moon is in a balance state, चंद्रमा यदि बैलेंस है, आपका संपूर्ण जीवन बैलेंस है। राहु केतु को कितनी बदनामी मिलती है, राहु खराब, केतु खराब, शनि खराब, पूरी दुनिया ने ये तीन चार ग्रहों पे जो है पूरा ठीकरा फोड़ा हुआ है, भाई ये आदमी का राहु खराब है, ये आदमी का केतु खराब है। कोई आदमी ये नहीं कहता कि अरे जो आपके जीवन में सबसे डेंजरस प्लैनेट है, जो आपसे कुछ भी करा सकता है, it can make you a saint, आपको एक संत बना सकता है, आपको एक मर्डरर बना सकता है, चंद्रमा है, चंद्रमा है। ये जो घृणा है, ये जो वासना है, ये जो प्राप्ति की जो भूख है, ये कहाँ जागती है? मन में जागती है, कहीं और नहीं जागती।
मन में जाता
अब वो बात अलग है कि उस मन में जो विचार जागे, उन विचारों को जागने के बाद आप उसको कर्म में तब्दील करेंगे नहीं करेंगे, वो मनसा वाचा कर्मणा पर डिपेंड। बट सबसे पहला जो डोमेन है, सबसे पहले जो कार्य करेगा वो चंद्रमा करेगा, मन करेगा। इसलिए इस दुनिया में सबसे डिफिकल्ट अगर कुछ है तो वो मन को बैलेंस करना है। आदमी सोचते हैं, मैं आपको बताऊं, मैंने जितने भी जेम स्टोन्स को देखा, जेम स्टोन पर काम किया या जेम स्टोन के बारे में विचार किया, अगर आप मुझसे पूछें कि इस दुनिया में सबसे महंगा जेम स्टोन कौन सा होना चाहिए, तो मैं कहूंगा मोती होना चाहिए। It should be, it should be moti, then it should be लहसुनिया, then it should be गोमेद। ये तीन रत्न ऐसे हैं सबसे महंगे होने चाहिए कायदे से, वो कोई पहचानेगा इसको, समझेगा। मैंने पहले भी बताया था कि लहसुनिया को कोई नहीं जानता। शनि के रत्न नीलम से बहुत तेजी से ज्यादा एक्ट करने वाला रत्न लहसुनिया है। अगर लहसुनिया किसी को सूट कर जाए ना, मतलब किसी को अगर लहसुनिया रत्न सूट कर जाए तो उसकी अवस्था और एक शराबी की अवस्था, शराबी की अवस्था जानते हो क्या होती है हितेश? शराबी की अवस्था क्या होती है?
सर मतलब ध्यान नहीं रहता उस टाइम।
क्या होती? नहीं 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 नहीं, ये ये
अपने ही
मतलब अपने में
गलत है, ये गलत है। तुम कह रहे हो ना शराब, शराबी को ध्यान नहीं रहता, शराबी को ध्यान रहता है।
ध्यान रहता है, ध्यान रहता
कौन कह रहा है? हु सेज की शराबी को ध्यान नहीं रहता? कभी किसी शराबी को अपने घर में आग लगाते देखा कि वो माचिस की तिल्ली लेके गया, भाई आज मैं किसी और के नहीं अपने घर में आग लगाऊंगा? नहीं ना। इसका अर्थ ये कि वो जो एक इग्नोरेंस मोड है ना, वो इग्नोर आ जाता है एक शराबी में। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि एक शराबी का इग्नोरेंस मोड जो है वो मोमेंट्री है, वो सप्रेस किया हुआ मोड है, यानी कि कुछ देर के लिए वो सप्रेस हो गया, उसने सब चीजों को कह दिया ना, हम कहते हैं ना गो टू हेल यार, भाड़ में जा। और एक संत का और एक शराबी का जो मोड होता है ना, एक फकीर का और एक शराबी का मोड लगभग एक जैसा होता है। फर्क ये होता है उसने वो सप्रेस नहीं किया होता, उसकी वो अवस्था जो है ना वो नैसर्गिक है,
ऐसे
फुल टाइम।
वो बनाई नहीं हुई, मतलब वो किसी किसी मेडिसिन से कुछ खा के कुछ बनाई नहीं हुई है, लेकिन इसने बनाई हुई है, इसने उसको सप्रेस कर दिया। इसलिए जब ये वापस होश में आएगा ना, तो वो जो बेहोशी के कारण, यानी कि जिस प्रॉब्लम के कारण, जिस पीड़ा के कारण इसने उसको सप्रेस किया था, अब वो पीड़ा दुगनी हो जाएगी। इसलिए जब कोई व्यक्ति किसी थॉट को दबाने के लिए कोई एडिक्शन ले रहा है, शराब पी रहा है या फिर कुछ भी कर रहा है, नेक्स्ट कोई कोई ड्रग ले रहा है, तो इसका अर्थ यह है कि जब वो होश में आएगा ना, वो उसका सेवन दुगना कर देगा, तिगना कर देगा। That is why one falls into the trap of addiction. तो चंद्रमा वो प्लेनेट है जो आपके कर्म को सीधा सीधा प्रभावित करने की क्षमता रखता है भाई। इसलिए मैं कहता हूं कि आपको जीवन में तीन रत्नों में से एक सूट करेगा ही करेगा, करेगा ही करेगा। अभी मैंने पीछे बहुत पहले एक वीडियो बना दिया, उस वीडियो को मैंने ये कहा, वो वीडियो है वो शायद मैंने उस पर डाला हुआ शॉर्ट्स पे, तो मैं कभी कभी सुन लेता हूँ, कभी समय मेरे पास होता है तो मैं कमेंट देख लेता हूँ। तो मैंने वो कमेंट पढ़ा नीचे, तो मैंने एक वीडियो डाली थी, उस वीडियो पे मैंने कहा था कि अगर कोई व्यक्ति अचानक घबरा रहा है, अगर कोई व्यक्ति अचानक घबरा रहा है, मतलब चंद्रमा वीक है उसका। अगर कोई व्यक्ति बहुत फ्लिकर कर रहा है, उसका माइंड बहुत फ्लिकर कर रहा है, चंद्रमा वीक है उसका। अचानक से कोई व्यक्ति ये सोच ले रहा है कि कुछ भी हो जाएगा, बहुत ज्यादा एक्सेसिव उसकी थिंकिंग है, चंद्रमा खराब है उसका। ऐसे केस में चंद्रमा का रत्न वो धारण कर सकता है। तो कई लोगों ने मेरे से क्वेश्चन किया कि क्या बेवकूफ बना रहे हो, वहां पे एक व्यक्ति तो कुछ और ही लिखता है। लेकिन सवाल यहाँ पर लिखने या ना लिखने का नहीं है। सवाल यह है कि यदि मेरा मन फ्लिकर कर रहा है, यदि मेरे मन की अवस्था ऐसी है, तो मुझे कुंडली देखे बिना ये बात ज्ञात होनी चाहिए कि मेरे चंद्रमा में प्रॉब्लम है। अगर चंद्रमा में प्रॉब्लम ना होती तो मेरे मन की अवस्था ही ना होती।
समझ रहे हो? तो एक है कि भाई हो रहा, एक है वो अवस्था है, तो दोनों में बहुत डिफरेंस है। अब आज जो मैं कह रहा हूं तुम लोगों से, वो बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है तुम्हारे जीवन का, बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है, उसको भूलना मत कभी भी, अपने मन मस्तिष्क में उसको बिठा लेना, क्योंकि ये जो मैं आज तुम्हें पढ़ा रहा हूं ये हो सकता है किसी और के काम ना आए, क्योंकि तुम दूसरे व्यक्ति को अगर ये कहोगे ना कि मेडिटेट करो या एकांत में रहो, तो वो कहेगा हमें भाषण नहीं चाहिए, हमें उपाय चाहिए। आप किसी, अब कोई व्यक्ति आपसे अपने भविष्य के बारे में जानने आया है, अगर आपकी, अगर उस व्यक्ति की ज्योतिष जागृति एक परसेंट भी है, तो वो मान लेगा इस बात को कि अगर आप उसको एकांत में बैठने के लिए कह रहे हो, एकांत में समय व्यतीत करने के लिए कह रहे हो, तो क्यों कह रहे हो, आप समझ जाओगे उस चीज को। लेकिन यदि मैं आपसे कहूं, क्योंकि आपकी ज्योतिषीय समझ इतनी है कि भैया आपको एकांत में बैठना बड़ा आवश्यक है, तो शायद आप उस बात को कनेक्ट कर जाओगे। फॉर एग्जाम्पल, यदि मैं ऐसा कहूं तो हितेश, तुम्हारी जन्म कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है?
चंद्रमा कर्क राशि में।
कर्क राशि में है। तो अब आपने जो विचार करना, उस विचार को ध्यान से सुनो। मैं बाकी लोगों को भी कह रहा हूं जो धड़ा लगे पड़े हैं, क्या बोलते हैं, मैसेज करने, वो इस चीज को सुन लो। मैसेज करने से कुछ नहीं होगा, सुन लोगे, समझ लोगे, हो सकता है जीवन में कोई बड़ा परिवर्तन आ जाए। ठीक है। तो चंद्रमा जिस राशि में है, आपकी जन्म कुंडली के चंद्रमा जिस भी राशि में है, उस राशि को अपने दिमाग में बिठा लो। अब जाओ उसके नक्षत्र स्वामी की तरफ कि तुम्हारे चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी कौन है, तुम्हारे चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी कौन है। अब हितेश, तुम्हारे जो चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी है वो कौन है? शनि है। शनि पुष्य नक्षत्र है ना तुम्हारा, तो मीन लगन में, मीन लगन में यदि किसी का चंद्रमा कर्क राशि में है तो इसका अर्थ क्या है? वो पुष्य नक्षत्र में जन्मा है। पुष्य नक्षत्र किस चीज का है? शनि का है। अब वो मीन लगन में शनि किन भावों को रूल करता है, कौन कौन से घरों को वो लेकर चलता है पुष्य नक्षत्र मीन लगन में? वो दो घरों को लेकर चलता है, एक है ग्यारह, एक है बारह, एक है ग्यारह, एक है बारह।
बारह।
लेकिन बारहवें घर के प्रभाव को हम मुख्य रूप से मानेंगे। क्यों? क्योंकि बारहवें भाव में शनि की कुंभ राशि पड़ती है, जो शनि की मूल त्रिकोण राशि है। यानी कि जैसे हम कहते हैं ना मूल, भाई आपका आपका मूल निवास क्या है?
पूछते हैं ना आप मूल निवासी कहाँ के हो, तो मैं आपसे पूछ रहा हूं बेसिकली भाई आपकी एंसेस्ट्री कहाँ है।
कहाँ के? हम्म।
जो मूल त्रिकोण राशि का अर्थ है ना, वो इंपॉर्टेंट क्यों है हमारे लिए? इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब हम मूल त्रिकोण राशि की बात करते हैं तो हम प्लेनेट का मूल निवास पूछ रहे हैं कि भाई एक्चुअली प्लेनेट आया कहां से।
हम्म।
तो शनि का जो मूल निवास है वो कहाँ है? कुंभ राशि है।
कुंभ राशि।
तो मीन लगन में कुंभ राशि कहाँ गई? बारहवें घर में गई।
हम्म।
अब बारहवें घर को पढ़ो, बारहवां घर किस चीज का है? बारहवां घर एकांत का है, बारहवां घर आइसोलेशन है, बारहवां घर अध्यात्म है, बारहवां घर चैरिटी है, बारहवां घर दान पुण्य है, बारहवां घर योग है।
हम्म।
अब आपको हितेश से पूछना भी नहीं है, उसको बताना है। आप उसको क्या बताओगे? आप हितेश को कहोगे, हितेश जी जब जब आप एकांत में होते हो, जब आप जब जब आप अध्यात्म की बात करते हो, जब जब बात दान पुण्य की होती है, जब जब बात एकांत में रहने की होती है, तो आप अपने आप को बहुत स्थिर अवस्था में पाते हो। कहेंगे हम, पूछेंगे नहीं क्या ऐसा होता है?
हम्म।
पूछेंगे ऐसा होता है? कहेगा हाँ ऐसा होता है, ऐसा होता है। तो इससे होगा क्या? ये व्यक्ति किस नक्षत्र में जन्मा? पुष्य में।
पुष्य मीन।
लग्न क्या है? मीन। तो चंद्रमा को बैलेंस करने के लिए इसके इसको अपने नक्षत्र को ट्रिगर करना हो,
हम्म।
और नक्षत्र को ट्रिगर करने के लिए शनि जिन नक्षत्रों का स्वामी है उसको जब ये ट्रिगर करेगा तो डेफिनेटली ये व्यक्ति को पीस ऑफ माइंड या जो एक मन की स्थिर अवस्था होती है वो उसको प्राप्त होगी ही होगी। इस बात में कोई संशय नहीं। यदि कोई सिंह लगन में जन्मा है, यदि कोई व्यक्ति सिंह लगन में जन्मा है और सिंह लगन में जन्मे व्यक्ति का चंद्रमा, सिंह लगन में जन्मे व्यक्ति का चंद्रमा यदि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में है, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, तो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र किस ग्रह का हो गया?
हम्म। हम्म। हम्म।
शुक्र का हो गया।
हम्म।
अब सिंह लगन में जो शुक्र है वो कौन से घर को रूल करता है? वो रूल करता है तीसरे भाव को और दसवें भाव को।
हम्म।
अब यदि आपका चंद्रमा दो घरों को रूल कर रहा है, कौन सा? तीसरा भाव और दसवां भाव।
दसवां।
आप जानते हैं कि इसमें हम मुख्य रूप से किस घर को लेंगे? यदि कोई सिंह लगन में जन्मा है और उसका चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में है जो तीसरे भाव को और दसवें भाव को लेके चल रहा है, तो मुख्य रूप से हम किस भाव को लेंगे?
तीसरे
तीसरे को लेंगे कि दसवें को लेंगे?
तीसरे को तीसरे भाव को ले मूल मूल त्रिकोण राशि।
तीसरे भाव को लेंगे। क्यों? क्योंकि तीसरे भाव में क्या है? चंद्रमा की मूल त्रिकोण राशि। इसलिए क्या होगा? इसलिए हम कहेंगे कि यदि आप सिंह लगन में जन्मे हैं और आपका चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में है जो कि तीसरे और दसवें घर को रूल करके चल रहा है, ये व्यक्ति जब जर्नी में होगा, ये व्यक्ति जब मूवमेंट में होगा, ये व्यक्ति जब कम्युनिकेट कर रहा होगा, तब ये अपने आप को बहुत स्थिर अवस्था में पाएगा।
हम्म।
मरकरी और चंद्रमा के जो डोमेन है ना, दो अलग अलग डोमेन है। मरकरी कॉन्शियस है, आप कॉन्शियसली क्या करते हो?
हम्म, हम्म,
सबकॉन्शियस है चंद्रमा।
बिल्कुल।
आप सबकॉन्शियसली क्या लर्न करते हो? ये चंद्रमा है। आप कॉन्शियसली क्या लर्न करते हो? ये बुध है।
मरकरी।
इसलिए मैं कहूं कि आप गाड़ी जो है, आप जो गाड़ी ड्राइव करते हो, उस गाड़ी को ड्राइव कौन करता है? अब मरकरी करता है कि चंद्रमा करता है? हितेश, जब तुम किसी गाड़ी को ड्राइव करोगे तो पता है क्या कि अब मुझे नीचे देखना, मुझे नीचे देखकर अपने ब्रेक या एक्सेलरेटर दबाना है, नहीं ना। आप उसको कैसे करते हो? आप उसको सबकॉन्शियसली करते हो।
सबकॉन्शियसली
आपका हाथ जो है वो गियर पर अपने आप जाता है। You are not doing anything consciously, you are doing it subconsciously.
सबकॉन्शियसली।
That is चंद्रमा। जिस व्यक्ति का जन्म जन्मकालीन चंद्रमा जितना प्रबल होगा, वो व्यक्ति सबकॉन्शियसली उतना ही स्ट्रांग होगा। इसलिए जब चंद्रमा किसी का पंचम भाव में आ जाए तो जो लर्निंग इस व्यक्ति की सबकॉन्शियसली होगी वो कॉन्शियसली कभी नहीं हो सकती। अब मैं आपसे कहूं कि आपने स्टोरी सुनी होगी ना महाभारत की, कि अभिमन्यु ने जो चक्रव्यूह भेदना मतलब उसके अंदर जाना सीखा, वो मां के गर्भ में सीखा। बताओ उस टाइम पे उसका बुध काम कर रहा था कि चंद्र काम कर रहा था? इट वाज एब्सोल्युटली चंद्रमा, बिकॉज वो स्वयं भी चंद्रमा के ही भीतर था, मां के भीतर था ना वो।
चंद्र चंद्रमा। हम्म,
तो ये जो स्टोरीज है ना, इन स्टोरीज को आप कनेक्ट करो कि भाई वो बताना क्या चाह रही है। अरे भाई वो बताना चाह रही है आपका सबकॉन्शियस कैसे करेक्ट होता है। आप किताब पढ़ रहे हो, आप एक किताब खरीद के लाते हो, how to train your subconscious mind. अरे मैं कह रहा हूं भाई आपके यू हैव ट्वेल्व हाउसेस, और चंद्रमा का जो आपका नक्षत्र स्वामी है वो किसी ना किसी घर से जुड़ा हुआ है, किसी ना किसी घर से जुड़ा हुआ है।
हम्म,
दैट घर will train your subconscious mind. आपको उस किताब की आवश्यकता नहीं, वो घर ट्रेन कर देगा आपके सबकॉन्शियस माइंड। हम कहते हैं, मतलब हम ये कहते हैं ना कि जिस चीज को आप,
हम्म,
when you write something and you leave that, हम कहते हैं ना यार तुम्हारा कोई इंटेंट है, तुम्हारी कोई, तुम्हारे जो चेतना है उसमें कोई बात आ रही है, तो तुम उसको लिख दो और लिख कर छोड़ दो उसको, वो पूर्ण हो जाएगा।
हम्म, छोड़ दो, हाँ बिल्कुल।
सबके नहीं होगा,
हम्म, <laughs> बिल्कुल नहीं होगा।
सबके नहीं होगा। तुम्हारी चेतना अलग है, मेरी चेतना अलग है, उस व्यक्ति की चेतना अलग है। हम सभी लोगों के सबकॉन्शियस जो है ना, वो ईश्वर ने एक डिफरेंट पैटर्न पर डिजाइन किए। आत्मा सभी की एक है, आत्मा तुम्हारे अंदर भी वही है, मेरे अंदर भी वही है, उसके अंदर भी वही है, लेकिन चेतना अलग है।
वो सब कॉन्शियस जो है ना, वो चंद्रमा का जो सब कॉन्शियस है, वो डिफरेंट कब होगा? वो डिफरेंट होगा उसके नक्षत्र के द्वारा। कि जब हमारा चंद्रमा किसी नक्षत्र के अंदर आया, उस नक्षत्र से जुड़े जो भाव हैं, जो हमारी जन्म कुंडली में किसी ना किसी घर को रूल कर रहे हैं, जब उन घरों के कार्य में हम लिप्त होते हैं, तब हमारे अवचेतन मन की जागृति होती है।
हम्म,
हमारे अवचेतन मन की जागृति होती है। हितेश, इस दुनिया में सबसे पावरफुल सबकॉन्शियस उन लोगों का है जो चंद्रमा का नक्षत्र केतु के रूप में लेकर जन्मे।
बिल्कुल।
इनको क्या कहा गया? ज्योतिष में क्या कहा गया? केतु के नक्षत्र में कोई जन्मा है यदि, तो कोई व्यक्ति अश्विनी अश्विनी में जन्मा, कोई मघा में जन्मा, कोई मूल में जन्मा, तो पता है इसको क्या कहा गया?
हम्म,
कि ये मूलों में जन्मा है।
हम्म,
आप कभी पुराने लोगों से यदि बात करेंगे, जो पुराने बड़े बुजुर्ग हैं, तो वो मूलों में जन्मा कहते हैं कि ये मूलों में जन्मा है। मुझे पता चला कि जब मैं पैदा हुआ था तो मुझे सुनने में आया कि भाई जो मेरे घर के लोग थे, डेफिनेटली क्योंकि केतु इंटेंट है, केतु इंटेंट पर काम करता है, केतु और किसी चीज को नहीं समझता, वो सिर्फ भाव को समझता है। तो उन्होंने बहुत जो है वो पूजन किए, सब कुछ किया। तो आज भी लोग जो है वो मूल को शांत करवाते हैं, कहते हैं भाई ये व्यक्ति मूलों में जन्मा है, इसके मूल शांत कर दीजिए, राइट।
हाँ। हाँ। गंडमूल हाँ।
और ऐसा करना सही है या गलत है? मैं कहूंगा एक प्रकार से सही है, एक प्रकार से सही है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो मूलों का उपाय जब किया जाता है किसी जातक का, तो कहीं ना कहीं उसकी जो करेक्शन होती है उस व्यक्ति की, वो सबकॉन्शियस लेवल पर करेक्शन हो जाती है।
हम्म,
लेकिन आप यदि मुझसे पूछो कि क्या चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी केतु लेकर जन्म लेना कैसा है, मैं कहूंगा सबसे पावरफुल है, सबसे पावरफुल है। क्योंकि इस व्यक्ति का जो सबकॉन्शियस है, इस व्यक्ति का जो अवचेतन है, वो किससे जुड़ गया? वो प्रकृति से जुड़ गया। केतु प्रकृति है, केतु प्रकृति है। राहु प्रकृति नहीं है, राहु विज्ञान है, राहु विज्ञान है।
विज्ञान
अब कई लोग अब कई लोग होंगे, कई लोग क्या कहेंगे, आपको सौ लोग मिलेंगे ना, तो सौ में से पचास पचास परसेंट की आपको एक डिफरेंस मिल जाएगी। पचास लोग क्या कहेंगे? पचास लोग कहेंगे कि विज्ञान से बड़ा कुछ नहीं है, विज्ञान से बड़ा कुछ नहीं है, ये सब आडंबर है, ये देवी देवता मंदिर पूजा पाठ सब आडंबर है। केतु कहेगा कुछ भी आडंबर नहीं है, विज्ञान जो है, अब केतु वाले से अगर बात करोगे, क्योंकि वो ज्ञान की बात नहीं करेगा, वो आत्मज्ञान की बात करेगा, वो कहेगा विज्ञान जो है भ्रांति है, विज्ञान जो है भ्रांति है, विज्ञान जो है एक बंधन है, ये बांधता है व्यक्ति को।
हम्म, भ्रांति
लेकिन प्रकृति जो है, केतु जो है, वो मुक्त करने की विद्या है।
तो जो व्यक्ति भ्रांतियों को भ्रांतियों को ये नहीं कह रहा ये भ्रांति है, वो कह रहा है ये हमारी आस्था है, ये हमारी आस्था है, वो केतु का व्यक्ति है, जानते हो? इसलिए जो चंद्रमा के अंदर जो केतु का नक्षत्र लिए जो जन्मे हैं, उनके लिए ज्योतिष जो है ना, ज्योतिष वो वरदान का कार्य करता है।
बिल्कुल।
अगर आप अगर आप अश्विनी नक्षत्र में जन्मे हैं, यदि आप मघा में जन्मे हैं, यदि आप मूल नक्षत्र में जन्मे हैं, तो ज्योतिष का आपके जीवन में होना किसी वरदान से कम नहीं है। क्यों? क्योंकि केतु और राहु की एक बहुत अच्छी बात है। कहने को हम इसको कोलॉर्ड कहते हैं कि ये किसके, राहु के, राहु कोलॉर्ड किसका है, एक्वेरियस का, कुंभ का।
हम्म।
जो केतु है वो कोलॉर्ड किसका है, स्कॉर्पियो का। लेकिन इनका अपना भी डोमेन है ना, इनका इनका अपनी भी एक एक फिलॉसफी है ना दोनों प्लैनेट्स की।
हम्म।
तो केतु क्या है? केतु मुक्ति है, केतु अध्यात्म है, केतु ज्योतिष है। तो जो चंद्रमा से जुड़े लोग होते हैं ना, जिनका चंद्रमा केतु के नक्षत्र में ज्योतिष, तो भले उनको पैसा प्राप्त हो या ना हो, भले उनको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिले ना मिले, ये सब सेकेंडरी चीज है, इनको सबको हटा दो, लेकिन उनका अवचेतन मन इस अवस्था में अवश्य आ जाएगा कि वो ज्योतिष करते समय ये कहेंगे कि भाई इस समय हमें किसी चीज की कोई आवश्यकता नहीं।
हम्म।
उनका अवचेतन मन एक ऐसी अवस्था में अवश्य आएगा कि उनको लगेगा कि भाई मजा आ रहा है यार, मजा आ रहा है।
हम्म।
जो मैंने कहा ना, एक शराबी की अवस्था होती है, शराबी की अवस्था क्यों बढ़िया है भाई, वो झूम रहा है।
हम्म। वो अपने में मस्त।
तो जरूरी नहीं है तुम्हें झूमने के लिए शराब ही चाहिए। अगर चंद्रमा जिस नक्षत्र में है उस नक्षत्र से जुड़े भाव को अगर पकड़ लो तो जो झूमने की अवस्था उसकी है वो झूमने की अवस्था तुम्हारी भी होगी। तुम्हारी जन्म कुंडली में तुम तुला लगन के हो, और तुला लगन के हो तो तुला लगन में तुम्हारा चंद्रमा कहाँ है?
हम्म। ये इलेवन हाउस।
इलेवेंथ में तुला लगन में यदि कोई जन्मा है तो इलेवेंथ हाउस में कौन सी राशि हुई? सिंह राशि हुई।
हम्म।
अब सिंह राशि जो है उसके अंदर कौन कौन से नक्षत्र आएंगे? या तो केतु का आएगा, या शुक्र का आएगा, या सूर्य का आएगा।
हम्म। शुक्र।
तो तुम्हारा नक्षत्र कौन सा है? तुम्हारा नक्षत्र शुक्र का है, पूर्व फाल्गुनी, पूर्व फाल्गुनी है।
हम्म, पूर्व हम्म।
तो पूर्व फाल्गुनी का स्वामी जो है वो कौन हुआ? वो शुक्र हुआ। अब तुला लगन में, तुला लगन में शुक्र किन किन भावों को रूल करता है?
लगन और एट। लगन आठवें।
लगन को और आठवें घर को, लग्न को और आठवें घर को।
हम्म।
जब आपके चंद्रमा का नक्षत्र स्वामी लग्न होगा, ये बहुत डिफिकल्ट हो गया, ये आसान नहीं हुआ, ये डिफिकल्ट हो गया।
ये सबसे डिफिकल्ट हो गया। क्यों? क्योंकि अगर मैं पूछूं कि सेल्फ का भाव कौन सा है, स्वयं का भाव कौन सा है, तुम कहोगे फर्स्ट हाउस है।
फर्स्ट हाउस। हम्म।
अब मुझे बताओ कि स्वयं को स्वयं में स्थित रखना मुश्किल है कि आसान है?
मुश्किल ही है।
सबसे मुश्किल स्वयं को स्वयं में स्थित रखना है। स्वयं को स्वयं में स्थित रखना इस दुनिया का सबसे कठिन काम है। मैं कहूं, अगर मैं किसी व्यक्ति से कंसल्टेशन में पूछूं कि क्या तुम स्वयं को जानते हो, do you know yourself, अब पता है व्यक्ति क्या कहेगा, यस I know.
हम्म।
तुम मुझसे पूछो कि do you know yourself, तो अगर मैं वो जवाब नहीं दे रहा तो मैं क्या कहूंगा, I am rahul kaushik.
हम्म।
अब दूसरा वर्ड अगर किसी ने आंखों में आंखें डाल के पूछ लिया कि हु इज rahul kaushik, तो फिर आ आ आ क्या डिफाइन करोगे? तो इस डेफिनेशन को वही डिफाइन कर सकता है जिसने फर्स्ट हाउस को जागृत कर लिया, जिसको पता हो मैं हूं कौन, हु एम आई।
हम्म। हम्म।
दुनिया का सबसे बड़ा मंत्र जो है ना, दुनिया का सबसे बड़ा मंत्र जानते हो कौन है? वो ठीक है, हम ओम को कहते हैं, ओम तो परम चेतना है, लेकिन अगर मैं कहूं कि तुम्हारे लिए जो जीवन में सबसे बड़ा मंत्र बना है वो जानते क्या है?
हम्म।
मैं कौन हूं,
बिल्कुल सही।
मैं कौन हूं, सबसे बड़ा मंत्र है ये, इससे बड़ा मंत्र नहीं है जीवन में, कोई भी नहीं है।
हम्म।
समझ रहे हैं आप? तो तुला लगन में आप चंद्रमा किसके नक्षत्र में लेकर जन्मे? शुक्र के नक्षत्र में लेकर जन्मे।
शुक्र के
एक भाव तो कौन सा है पहला, दूसरा कौन सा अष्टम भाव।
पहला एक पंचम का।
अब यहां जो अष्टम भाव है ना, वो आपको स्वयं में स्थित होने में आपकी मदद करेगा। यहां अच्छा हो गया। तो तुला लगन वाला व्यक्ति यदि उसका चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में है, ठीक है, तो इसका अर्थ क्या होगा? अब शुक्र के नक्षत्र कौन से हैं? भरणी है, पूर्वा फाल्गुनी है, पूर्वाषाढ़ा है।
हम्म।
तो यदि शुक्र के, यदि तुला लगन वाला व्यक्ति पूर्वाषाढ़ा, पूर्वाषाढ़ा, पूर्वा फाल्गुनी, ठीक, या भरणी नक्षत्र में जन्मा है, तो ये व्यक्ति को ज्योतिष स्वयं में स्थित करने में उसकी मदद करेगा।
हम्म। हम्म। भरणी नक्षत्र। हम्म।
हर व्यक्ति को ज्योतिषी नहीं बना सकते हम। अब आप किसी को, क्लाइंट को अगर बोलोगे कि भाई तुम्हारा आठवां घर है, तुम ज्योतिष करो, तो वो व्यक्ति आपसे क्या कहेगा? अगर मैं ज्योतिष इतना ही जानता होता या मुझे ज्योतिष ही करना होता, मैं आपसे सलाह लेने क्यों आता? मुझे ज्योतिष नहीं जानना है, मुझे अपने प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो आप उससे जानते हो क्या कहोगे? क्योंकि आपको कहना पड़ेगा कि आठवें घर की कोई तो एक्टिविटी कीजिए। आठवें घर की सारी एक्टिविटी ज्योतिषी नहीं है, आठवें घर की एक एक्टिविटी चिंतन भी है।
जो चिंता हम शब्द कहते हैं प्रेजेंट करते हैं, याद रखिएगा।
हम्म।
जब अवस्था चिंता की है तो आप अष्टम भाव के नेगेटिव ट्रेट्स की तरफ जा रहे हैं, और जब आप चिंतन की अवस्था में हैं तब आप अष्टम भाव के अच्छे ट्रेट्स की तरफ जा रहे हैं।
सही ट्रेड्स की तरफ है।
ये अष्टम भाव की रेमेडी भी हो गई और चंद्रमा का सूत्र भी हो गया। इसलिए आप जिस भी नक्षत्र में जन्मे हैं, जो भी आपके चंद्रमा का नक्षत्र है, उस नक्षत्र स्वामी को अपनी जन्म कुंडली में उसके भाव से जोड़िए कि वो कौन सा भाव है, और उन भावों की एक्टिविटीज को करिए, तब आपको आपकी अवचेतन मन की शक्ति का एहसास हो जाएगा। You will get to know about the subconscious power of your mind.
हम्म।
आप जानते हो कि पराशर ऋषि, जो अपने आप में उस समय का सबसे बड़ा वैज्ञानिक रहे होंगे, पराशर जी, जिन्होंने हमें बृहद पराशर होरा शास्त्र बनाकर दिया, बहुत ही तत्वज्ञानी ऋषि थे, तत्वों का ज्ञान था उन्हें, और जिस व्यक्ति को तत्वों का ज्ञान हो उससे बड़ा सुपर साइंटिस्ट कोई हो नहीं सकता, कोई नहीं हो सकता।
हम्म।
और उन्होंने जब लोगों को डिफाइन करना शुरू किया, जब नवग्रहों को डिफाइन करना शुरू किया, सूर्य कौन है? भगवान श्री राम। मंगल कौन है? नरसिंह अवतार। राहु कौन है? वराह अवतार। बृहस्पति कौन है? वामन अवतार। शनि कौन है? कूर्म अवतार। बुध कौन है? भगवान बुद्ध। के, केतु कौन है? मत्स्य अवतार। उन्होंने उन्होंने एक ग्रह को बहुत बड़े अवतार के रूप में जोड़ा। अब मुझे बताओ, तुम नहीं बताओगे, मैं बाकी सब। पराशर ऋषि ने चंद्रमा को किस अवतार से जोड़ा बताओ, लोगों को आंसर करने दो, then I will tell you something very interesting कि उन्होंने चंद्रमा जैसे ग्रह को, जिसको काबू करना सबसे टिपिकल है, वो एक अवतार से जोड़ दिया और किसी से नहीं जोड़ा। उन्होंने उसको जोड़ा भगवान श्री कृष्ण से,
श्री कृष्ण
भगवान श्री कृष्ण से।
श्री कृष्ण से
इसलिए अगर आप भगवान श्री कृष्ण को कृष्ण के रूप में देखोगे तो आप कभी नहीं समझ पाओगे कि भगवान श्री कृष्ण जो है सिर्फ एक भगवान ही नहीं, एक परम चेतना का नाम है।
जिसके सभी स्वरूप
एक, एक परम चेतना का नाम क्यों है? अगर मैं किसी से एक बात कहूं, अगर मैं किसी से एक बात कहूं, अगर मतलब मैं तुमसे ये कहूं कि जाके अपने पिताजी को भला बुरा कहो, कुछ गलत शब्द कहो, तो क्या तुम अपने पिता को गलत शब्द कह पाओगे?
नहीं कह पाएँगे।
नहीं कह पाओगे।
हम्म।
अगर मैं तुमसे ये कहूं कि अपनी माता की हत्या कर दो, तो तुम क्या कहोगे?
हम्म।
अरे पापी, अरे दुर्बुद्धि, कैसी बातें कर रहा है, कह क्या रहा है, तेरे को खुद समझ है?
हम्म।
वहीं एक व्यक्ति, वहीं एक व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति को जिसकी मानसिक स्थिति इस टाइम पूरी तरह भ्रमित है, जो ये नहीं समझ पा रहा कि मैं करूं तो क्या करूं, और उसके मन की चेतना को इस स्तर पर ले गए कि उस व्यक्ति ने बाण उठाए और सबसे पहले उनको मारना शुरू किया जो उसके जीवन में सबसे प्रिय थे। ये कार्य कौन कर सकता है? ये कार्य श्री कृष्ण के सिवा और कोई नहीं कर सकता। इसलिए वो सिर्फ भगवान नहीं, वो परम चेतना है, वो चंद्रमा है। अगर आपने चंद्र की स्थिति सुननी है ना, तो चंद्र वो स्थिति है जब चंद्र एक अपनी स्थिति में खुद को ले आए ना।
हम्म।
चंद्रमा, चंद्रमा यदि आप चंद्र ग्रह को अपनी स्थिति में ले आए ना, तो आप उसी परम चेतना से जुड़ जाओगे जिस परम चेतना को हम भगवान श्री कृष्ण कहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
समझ रहे हो बात आप?
हाँ, समझ पा रहा हूँ।
यदि आप भगवान श्री कृष्ण को सिर्फ भगवान के रूप में देखोगे ना, तो एक अलग चीज है। इसलिए, इसलिए अब, अब, अब परम चेतना क्यों कह रहे हैं इसको, क्यों कह रहे हैं भाई? हम तो सबसे पहले भगवान राम का नाम लेते हैं, हम तो ये मानते हैं कि हमारे आराध्य वो हैं, हम पूजा उनकी करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे लिए वो मर्यादा है ना। अब मर्यादा कौन है? उनको किस ग्रह से जोड़ा? भगवान श्री राम को सूर्य से जोड़ा। सूर्य क्या है? सूर्य मर्यादा है, मान है, प्रतिष्ठा है। तो उन्होंने एक उदाहरण दिया, क्या? कि मर्यादा में कैसे रहना। एक मर्यादा का श्रेष्ठ उदाहरण यदि किसी ने दिया तो भगवान श्री राम ने दिया, इसलिए वो पूजनीय हो गए। लेकिन भगवान श्री कृष्ण को समझना इतना सरल नहीं, इतना सरल नहीं है।
आसान नहीं है।
इतने नाम, इतने रूप, इतने माइंडसेट, इतना कुछ अलग अलग किसी भगवान का ही नहीं हो सकता, किसी पुरुष का नहीं हो सकता।
हम्म।
इसलिए भगवान श्री कृष्ण को योगीश्वर कहा है, योगियों के ईश्वर। इसलिए जो भगवान श्री कृष्ण को समझना चंद्र को समझने के समान है।
हम्म।
उन्होंने एक जगह डिफाइन नहीं किया खुद को, उन्होंने कह दिया वृक्षों में मैं पीपल हूं, मुनियों में मैं कपिल हूं। सब जगह अपनी डेफिनेशन अलग कर दी। आदमी कहे भाई हो क्या, पीपल में भी हो, ऋषियों में भी हो, मुनियों में भी हो। ऋषियों में खुद को भृगु कहा, वृक्षों में खुद को पीपल कहा। अब आदमी ढूँढने जा रहा है, यार मैं कहूं तो कहूं किसको।
तो हर जगह अपनी जो प्रेजेंस है वो अलग डिफाइन कर दे रहे हैं, क्योंकि मन का एक स्थिर स्वरूप है ही नहीं ना। मन तो भिन्न भिन्न तरीके से सोचता है। मन सोचता है अभी इसके बारे में सोच रहा है इसका ये कर दूं, अभी सोच रहा है इसका वो कर दूं, अभी पांच मिनट में इस पे प्रेम आ जाएगा तो इसको गले लगा लेगा, पांच मिनट में इस पे दिक्कत आ गई तो इसकी हत्या करने के लिए तैयार हो जाएगा। ये मन का स्वरूप है। उस मन के स्वरूप को समझने के लिए भगवान श्री कृष्ण से बड़ा कोई हो नहीं सकता। इसलिए पराशर जी जैसे तत्वज्ञानी ऋषि ने चंद्र को किसी और ग्रह से नहीं जोड़ा, उसको जोड़ा किससे? भगवान श्री कृष्ण से, Yogeshwar, the ultimate god, the ultimate god, we call it पूर्ण परमात्मा।
श्री श्री कृष्ण से।
पूर्ण परमात्मा।
परमात्मा।
जब आप प्लैनेट्स पढ़ोगे ना तो सभी प्लैनेट पूर्ण पूर्ण परमात्मा नहीं है। All the planets are not पूर्ण परमात्मा, only few are the पूर्ण परमात्मा प्लैनेट्स। ये कंसेप्ट आता है पूर्ण परमात्मा अंशा प्लैनेट्स का, कि पूर्ण परमात्मा कौन है प्लैनेट।
हम्म,
आप बृहद पराशर होरा शास्त्र पढ़ोगे आपको समझ में आएगा पराशर जी ने कहा है कि कौन से ग्रह पूर्ण परमात्मा है। तो चंद्र का नक्षत्र, चंद्र का नक्षत्र जिन घरों के साथ जुड़ा होगा उन घरों की जागृति ठीक वैसी जागृति है जो आपके अवचेतन मन को पूर्ण रूप से जागृत कर सकती है।
हम्म,
It is apart from your सही या गलत, it is apart from your dasha and antardasha, it is apart from remedies and solutions. आप बात मत करना कि मेरी रेमेडी क्या है, मेरे सॉल्यूशंस क्या है, ये वो डोमेन ही नहीं है।
आत्मा में स्थित करता है।
नहीं तो अगर आप इसको रेमेडी या सॉल्यूशंस में डाल दोगे ना, उस डोमेन को आप छू नहीं पाओगे जिस डोमेन की ये बात कर रहे हैं। और अभी हमने इसका सिर्फ एक प्रतिशत हिस्सा भी कवर नहीं किया है, अगर हम कहें तो ओनली वन परसेंट is covered. और वन परसेंट में हमें समझ में आ रहा है, यस माई चंद्रमा is in the nakshatra of Mercury. अगर मेरा चंद्रमा बुध के नक्षत्र में है और मेरा बुध जो है वो पंचम भाव को रूल कर रहा है, क्यों? क्योंकि मैं वृषभ लगन में जन्मा हूं या मैं कुंभ लगन में जन्मा हूं, तो जब मैं कुछ भी ज्ञान प्राप्त करने की अवस्था में होता हूं, लर्निंग करने की अवस्था में होता हूं, तो मेरी अवस्था वही अवचेतन मन वाली अवस्था होती है जहां मैं अपने मन को सबसे स्थिर स्टेट में पाता हूं। तुम कहते हो ना तुम कि मुझे एनर्जीज का बोध होता है, मुझे ऊर्जाओं का बोध होता है।
हम्म, हम्म,
वो ऊर्जाओं का बोध कौन कराता है? वो ऊर्जा क्या तुम्हारे शरीर को पता चल रही है? पहले तो ऊर्जा यहां से है ना संचालित।
बिल्कुल।
हम कहे भूत, भूत, हम कह रहे ना यार ये नेगेटिव एनर्जी है, किसी ने नाम दे दिया भूत, चाहे भूत है, चाहे प्रेत है, चाहे पुण्य आत्मा है, चाहे कोई बड़ी स्पिरिट है, वो सब कहां से जागृत होती है?
हम्म, हम्म,
यहां से जागृत होती है।
मानसिकता मन से।
ये हमारा मन है, इसी में भूत है, इसी में प्रेत है, इसी में कोई पुण्य आत्मा छिपी है। वो जागृति हमारी ज्योतिष के द्वारा हो सकती है। इसलिए ज्योतिष जो है ना, इसलिए ज्योतिष जो है इसका नाम बहुत बड़ा है, इसका नाम है ज्योतिष उसका नाम ज्योतिष है, छोटा मोटा नाम नहीं है, ईश्वर की ज्योति है ये। और अगर आपको ईश्वर की ज्योति कुछ नहीं दिखा सकती ना, तो आप कभी जीवन में कुछ देख भी नहीं पाएंगे। इसलिए हमारे सनातन का जो पूरा सार, जो चार वेदों में है ना, उस वेद का नेत्र जो है वो ज्योतिष है।
ज्योतिष चक्षु कहा गया।
चक्षु का है ना, ज्योतिष वेदाना चक्षु, तो इस कारण से उसको बोला है क्योंकि वेदों को जानने का सबसे सरल और सुगम मार्ग ज्योतिष जान लोगे आप।
बिल्कुल।
और यदि ज्योतिष आपका जागृत हो गया, ज्योतिष आपका जागृत हो गया, तो आप मेरी ये दशा अच्छी है, मेरी वो दशा अच्छी है, आप इस तरीके के प्रश्नों में जाओगे ही नहीं। ऐसा नहीं है कि ज्योतिष इसके लिए नहीं बना, ज्योतिष किसी को यह बताने के लिए नहीं बना कि मैं कौन सा कार्य करूं, डेफिनेट सी बात है, वो वो होगा, वो होगा, लेकिन ज्योतिष उससे भी आगे कहीं बात कर रहा है, वो आपको उससे आगे भी ले जा रहा है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि मेरी जो धारणा है वो गलत भी हो सकती है, लेकिन मेरी अपनी धारणा ये कहती है ज्योतिष काल चक्र को जानने की विद्या नहीं है, काल चक्र से मुक्त हो जाने की विद्या है।
मुक्त होने
अगर ज्योतिष जैसा विषय आपको काल चक्र में बांध रहा है ना, तो आप ज्योतिष नहीं कर रहे हैं, याद रखना। और जब आपको लगे कि मैं मुक्त हो रहा हूं, दशा से मुक्त हो रहा हूं, अंतरदशा से मुक्त हो रहा हूं, पीड़ा से मुक्त हो रहा हूं, तब समझना कि ज्योतिष आपके जीवन में घुस चुका, तब घुसा है ज्योतिष। और यदि यदि आप ज्योतिष को अपने फायदे नुकसान से जोड़ रहे हैं कि भाई ज्योतिष ने मेरे को, मैंने ज्योतिष किया, अब मैं जानता हूं किसी का शुक्र केतु जब साथ में होता है ना, एक साथ में होता है, बहुत क्लोज कंजंक्शन में, तो ऐसा व्यक्ति आपको कहेगा मैंने जब से ज्योतिष किया मुझे पैसे बहुत मिल रहे हैं, मुझे पैसे बहुत मिल रहे हैं।
हम्म। ऐसे बहुत मिल रहा है।
किसी का केतु पहले डिग्री में है, शनि बाद में है, वो कहेगा भाई मैंने जब से ज्योतिष किया ना मेरे कार्य क्षेत्र में बड़ी बढ़ोतरी हो रही है। ऐसा नहीं है कि वो गलत कह रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये कार्य नहीं कर रही है चीज, लेकिन ये बात पक्का है कि वो अभी भी ज्योतिष के बहुत निचले स्तर पर बात कर रहे हैं,
हाँ। हम्म, एक निम्न स्तर पे।
एक निम्न स्तर पर बात कर रहे हैं, वो उस स्तर पर बात कर रहे हैं जो बिल्कुल जैसे कहते हैं ना इमीडिएटली है, लेकिन ज्योतिष वहां नहीं है, ज्योतिष तो उससे बहुत आगे है, बहुत आगे है।
हम्म।
समझ रहे हो बात को?
हम्म।
तो that is the beauty of astrology. अब शनि की हम बात करें कि शनि जो है, तो समझ में आया कि चंद्रमा का जो नक्षत्र लॉर्ड है वो जो है वो जागृति है किसकी?
हम्म।
तुम्हारे अवचेतन मन की।
अवचेतन।
तो कभी किसी को ज्योतिष बताना हो ना तो उसको ये मत कहना कि अरे तुम्हारा चंद्रमा का नक्षत्र बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्यों? क्योंकि चंद्रमा के नक्षत्र से तुम्हारी दशा प्रारंभ होती है। यही कहोगे? नहीं, चंद्रमा का नक्षत्र तुम्हारे अवचेतन मन की स्थिति है।
हम्म।
चंद्रमा का नक्षत्र तुम्हारे अवचेतन मन की स्थिति है। अगर ये कक्षा तुम्हें समझ में आई तो अगली कक्षा में जो चंद्रमा के रहस्य मैं तुम लोगों के सामने लाऊँगा ना, तो तुम्हें यह समझ में आएगा और तुम्हारा मन, मस्तिष्क, आत्मा, तुम्हारा रोम रोम ये बोल पड़ेगा कि हाँ जो मैं कह रहा हूं वो सत्य है। इसलिए नहीं कि मैं कह रहा हूं वो सत्य है, इसलिए कि तुम्हें अपनी मनस्थिति, अपनी मनोवृत्ति वहां कनेक्ट होती दिखाई देगी। तुम्हें लगेगा कि मेरे मनस के बारे में कोई ऐसे बता रहा है जैसे उसको ये पता हो कि मेरे मन में थॉट्स क्या चल रहे हैं, राइट? तो दैट इज चंद्रमा का नक्षत्र। तो तो और ये ऐसा नहीं है किसी को रेमेडी में अगर मैं दूं, अब हितेश है, अब हितेश आज मेरा स्टूडेंट है, अगर ये कोई ऐसा व्यक्ति होता जो मेरे पास अपनी पत्रिका लेकर आता और कहता कि मन को, मन में बहुत पीड़ा है जी, क्या करूं, और मैं इसको लिखता, हितेश आप अध्यात्म में जाइए।
हम्म।
हितेश कहता अरे कैसा आदमी, क्योंकि हितेश को कौन सी लैंग्वेज समझ में आती, हितेश को वो लैंग्वेज समझ में आती जब मैं हितेश से पूछता तुम्हारा चंद्रमा कहाँ है, हितेश कहता पांचवें घर में, तो मैं कहता एक काम करो पांच किलो चावल, चावल जो है वो जल प्रवाह कर दो। तो हितेश को उपायों की जो भाषा है ना वो बहुत अच्छी समझ में आती। लेकिन अब जो है वो हितेश एक ज्योतिष का विद्यार्थी है मेरी तरह, जैसे मैं ज्योतिष का विद्यार्थी हूँ। तो उस केस में मैं हितेश को जब कहूंगा ना कि अध्यात्म तुम्हारे अवचेतन मन की जागृति है, तो हितेश उसको कनेक्ट कर लेगा, ये सही कह रहे हैं, राइट।
बिल्कुल।
बात ये है। शनि की बात करें तो शनि जो है ना, शनि एक इंडिपेंडेंट प्लेनेट है, स्वतंत्र ग्रह है शनि। और आप कई जगह क्या कहोगे, कई जगह कहोगे शनि बाउंड्री है, शनि बाउंड्री है, शनि लिमिटेशन है, है ना।
हम्म। हम्म।
हमने पढ़ा है ना शनि लिमिटेशन है। अब किसी का चंद्रमा शनि एक साथ में हो, देखो कितना पीड़ित मिलेगा बेचारा।
एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस।
चंद्रमा शनि किसी का एक साथ हो,
हम्म।
बहुत भार रहता भाई मन पे, बहुत भार लेके जीता है व्यक्ति। जिसका चंद्रमा शनि साथ में हो, बहुत क्लोज डिग्री में हो ना, कितना भार लेकर ये व्यक्ति जिएगा आप सोच नहीं सकते। लेकिन यदि इस चंद्रमा पर मंगल की दृष्टि पड़ गई या मंगल इस चंद्रमा के साथ बैठ गया,
साथ बैठ गया।
तो ये आदमी जीवन में इतना पीड़ित होगा, इतना पीड़ित होगा, इतना पीड़ित होगा कि एक क्षण ऐसा आएगा कि पीड़ा इसको पीड़ित करना बंद कर दे।
चंद्रमा शनि के साथ, मंगल की दृष्टि या मंगल के साथ में, ये बृहद जातक में लिखा है सूत्र, पढ़ लेना।
हम्म।
तो वराहमिहिर द्वारा जो है ना बृहद जातक, उसमें पढ़ लेना है, सूत्र मिल जाएगा तुम्हें। तो चंद्रमा यदि शनि के साथ, शनि के साथ में है, मंगल के साथ है या मंगल की दृष्टि है, ये आदमी इतना पीड़ित होगा मन से कि अंत में इसका मन ही मर जाएगा। मन के मरने का मतलब समझते हो आप क्या होता है? डेथ ऑफ माइंड।
अति, हाँ, अति, अति के बाद जो एक सैचुरेशन स्टेट आ जाती है।
अति के बाद जो एक सैचुरेटेड स्टेट आ जाती है जहां व्यक्ति ये कहता है ना तो मुझे खुशी महसूस हो पा रही है ना मुझे दुख महसूस हो पा रहा है।
हम्म। ना मुझे दुख महसूस होता है।
वो जो अवस्था है ना, वो तब आती है जब चंद्रमा की मृत्यु हो जाए।
हम्म।
इसको हम मनोनिवृत्ति कहते हैं, मन का या मनोनिग्रह कहते हैं।
मन से आजाद हो जाना, हाँ, मन से निवृत्ति हो जाना।
मनोनिग्रह बेसिकली, यानी मन गया।
हम्म।
अब जब मन गया तो मन से जुड़ी सब चीजें चली गई, आशा चली गई, निराशा चली गई, चिंता चली गई, सब चला गया। अब एक सम स्थिति है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता आप आदमी को अच्छा कहो बुरा कहो, he is okay with everything because he is not feeling anything, he is empty, खाली हो गया। अब ये जो शनि है ना, यही ऐसा कर सकता है। शनि कर्म है, ठीक है। मैंने कई दफा लोगों को ना बृहस्पति की दशा में बहुत पैसे कमाते देखा है। बृहस्पति की दशा है, व्यक्ति बहुत पैसे कमाता है, बहुत पैसे कमाता है, अकूत धन कमाता है बृहस्पति की दशा में, ठीक।
हम्म।
तो मैं आज तुम्हें एक सूत्र दे रहा हूं, तुम ये जो क्लासेस है ना जो आगे चल रही हैं, इन क्लासेस को जब ढंग से सुनोगे ना तो तुम्हें बहुत से सूत्र ऐसे मिल जाएंगे कि बिना जन्म कुंडली के भी तुम्हें बहुत सारी चीजें सामने वाले की समझ में आ जाएगी।
हम्म।
मैं तुम लोगों से एक प्रश्न करता हूं, उस प्रश्न का उत्तर मुझे बड़े संयमवश देना, पहले संयम से सुनना उस बात को, फिर उत्तर देना उसका। हितेश, अगर कोई बृहस्पति की दशा में बहुत धन कमाया है, बहुत धन कमाया है, तो तुम्हें क्या लगता है उसने नैतिकता बरती होगी या खूब अनैतिकता का प्रयोग किया होगा?
नैतिकता रखी होगी, पता नहीं। नैतिकता रखी
अगर आप आज के समय में कलयुग में नैतिकता रखोगे तो बहुत धन कमा लोगे।
बिल्कुल।
मैं एक सवाल कर रहा हूं तुमसे, बड़ा सिंपल सा।
नहीं।
बल्कि बृहस्पति से मिली हुई नैतिकता नुकसान बहुत ज्यादा करती है।
अगर अगर मुझे अगर मुझे सबसे धनी ज्योतिषी बनना है, मैं एक सिंपल सा सवाल कर रहा हूं तुमसे, सिंपल सा, अगर मुझे सबसे धनी ज्योतिषी बनना है तो क्या मैं नैतिकता के आधार पर सबसे धनी ज्योतिषी बन पाऊंगा?
हाँ।
बिल्कुल यस या नो में आंसर करना। नो। नैतिकता क्या कहेगी? नैतिकता तो ये कहेगी कि जो व्यक्ति पुत्री का, जो गरीब व्यक्ति अपनी पुत्री की जन्म पत्रिका मेरे समक्ष रखेगा और कहेगा इसका विवाह क्या होगा, इसका विवाह कब होगा, तो नैतिकता जानते हो क्या कहेगी? नैतिकता कहेगी इसको पैसे, इससे पैसे लेने नहीं है, इनफैक्ट इसको पैसे दे देने हैं कि मेरी तरफ से एक कन्यादान मैं अभी से देता हूं।
हम्म।
हम्म,
ये नैतिकता है। बना देगी तुम्हें रईस ये,
बिल्कुल।
अरे ये तुम्हारा वो भी बिकवा देगी जो तुम्हारे पास है।
हमारे पास है, बिल्कुल।
हम्म।
समझ रहे हो बात को? दैट इज नैतिकता।
हम्म।
नैतिकता देखनी है जाओ पढ़ो ना हरिश्चंद्र की, राजा हरिश्चंद्र की कहानी पढ़ो ना, तुम्हें नैतिकता समझ में आएगी क्या है।
हम्म।
जो आदमी अपने बच्चे के कफन के लिए, उसको जलाने के लिए, उसकी लकड़ियों के लिए अपनी स्त्री से पैसे मांग ले, वो नैतिकता है। कर पाएगा कोई नैतिकता इतनी? नहीं कर पाएगा ना। बृहस्पति की दशा में जो व्यक्ति अनैतिकता से पूर्ण रूप से लिप्त होकर धन कमा रहा है, उसकी शनि की दशा देखने की आवश्यकता नहीं है तुम्हें, कैसी जाएगी।
दिक्कत आएगी।
काल पुरुष की कुंडली में यदि बृहस्पति को नैतिकता कहा है तो शनि को काल पुरुष की पीड़ा कहा है।
हम्म।
ये बात डराने की नहीं है, बात समझने की है कि अगर किसी ने बृहस्पति की दशा में सब नैतिक मूल्यों को ताक पे रख दिया, अरे भाई रो रहा है तो फर्क नहीं पड़ता, हंस रहा है तो फर्क नहीं पड़ता, कमाने दो, इसलिए वो उन पंद्रह सोलह साल ऐश में है, उन पंद्रह सोलह साल वो ऐश में है, बढ़िया है, सब चल रहा है।
हम्म।
अब जो टाइम मिला है ना, अब जो उन्नीस साल का समय मिला ना, अब वो तुम्हें बताएगा कि नैतिकता का मूल्य क्या था।
हम्म।
अब शनि तुम्हें बताएगा कि नैतिकता का मूल्य क्या है।
सामने वाले की पीड़ा।
इसलिए काल पुरुष की कुंडली में सिर्फ दशा चक्र ही ऐसे कार्य नहीं करता कि पहले बृहस्पति की दशा आती है और फिर शनि की आती है। काल पुरुष की कुंडली में कर्म भाव में, कर्म भाव कौन सा है?
दस दस हाउस,
टेंथ हाउस। धर्म भाव कौन सा है? Ninth house.
नाइन्थ हाउस,
ये कारण है इस बात का कि किसी भी कर्म को करने से पूर्व आपको धर्म का विचार अवश्य करना है।
हम्म।
समझ गए आप बात को? अब ये कोई समझेगा नहीं। और शनि जानते हो क्या है? एक बात बता दूं भाई आज मैं तुम लोगों को, जितने लोग सुन रहे हैं उनको भी समझना इस बात को, बड़ी गहरी बात है। जिसको समझ में आएगी वो तर गया, जिसको नहीं आएगी वो चला जाएगा इधर उधर, वो कहीं भटकेगा। कि बृहस्पति जो है ना, वो कुछ भी करने से पूर्व शनि को कहता है, वो शनि को कहता है क्या कि इस व्यक्ति ने मेरा विचार नहीं किया, इसका फैसला तुझे करना है, मैं नहीं करूंगा।
साधु के हाथ में नहीं है किसी को दंड देना। दंड कौन देता है? न्यायाधीश देता है। कोर्ट में खड़े होकर जब आप माय लॉर्ड कहते हो ना, तो माय लॉर्ड एक ही चीज पर विचार करता है, क्या ये सही है या गलत है, इसने उचित किया या अनुचित किया।
हम्म, सही है या नहीं? या अनुचित किया।
शनि के हाथ में है वो। एक व्यक्ति था, बहुत कमाई की उसने, लूटा सबको, इसका भी ले ले उसका भी ले ले, जो व्यक्ति मिलता रास्ते में उसको लूट लाता, खूब लूटा खूब लूटा उसने। आज पत्नी को हार दे रहा है, आज पत्नी को साड़ी दे रहा है, पिताजी को अच्छे अच्छे कपड़े लाके दे रहा है, पिताजी भी खुश। बच्चे कह रहे हैं आज पापा ये लाए वो लाए ये लाए वो लाए। खूब लूट रहा था, लूटपाट उसका पेशा था। तो एक दिन केतु मिल गया उसको रास्ते में। केतु, केतु कौन होता है? संत होता है ना केतु।
संत होता है।
केतु तो फकीर है।
हम्म,
तो केतु को रोक लिया उसने, उसकी तो प्रवृत्ति वही थी, रोक लेना व्यक्ति को, लूट लेना। रोक लिया केतु को, कहाँ जा रहे हो? वहां जा रहा हूं। क्या है तुम्हारे पास? मेरे हाथ में तो पोटली है, मेरे हाथ में तो ये पोटली है। रोक लिया उसको, कह रहे मेरे को ये पोटली दे दो। बोलता भाई मेरे पास तो यही है, चल ले ले, लेकिन ये पोटली लेने से पूर्व तुझसे एक प्रश्न करूंगा। उसने कहा ठीक है भाई, मेरे को पोटली मिल रही है, मेरे को लूट का सामान मिल रहा है, मुझे क्या दिक्कत है प्रश्न का उत्तर देने में। कहते इस पोटली को लेकर घर जा और पूछ कि मैंने जितने भी कर्म किए हैं उनमें से मेरा भागीदार कौन बनेगा। तो घर गया, सबसे पहले पिता को पूछा कि पिताजी क्या आप मेरे कर्म में मेरे भागीदार बनोगे? पिताजी बोले सुन बेटा, तू मुझे नए कपड़े लाता या ना लाता, मैंने तुझसे लूटपाट करने को नहीं कही। पिताजी छूट गए। अब गया माता के पास कि माताजी मेरे कर्म में भागीदार बनोगी? तो माताजी क्या, क्या कहती हैं, बेटा मैंने तुझे पाला जरूर है, मेरी ममता तेरे पास बहुत है, मैं प्रेम तुझसे बहुत करती हूँ, लेकिन मैंने कभी तुझे बचपन में ये शिक्षा नहीं दी कि तू लोगों को पीड़ा दे और उनसे पैसे कमा। फिर जाता पत्नी के पास, पत्नी से कहता है कि क्या तुम मेरे कर्म में भागीदार बनोगी? पत्नी कहती है कि भाई मैं कैसे भागीदार बन जाऊं, मैं कैसे भागीदार बन जाऊं? हमारे जो सात फेरे हुए हैं वो इस आधार पर हुए हैं कि तुम जीवन में मेरा भरण पोषण करो, तो तुम्हें तो अपना कर्तव्य करना था, तो तुम अपना कर्तव्य कुछ और करके भी कर सकते थे, तुमने यही रास्ता क्यों चुना? उसको इमीडिएटली समझ में आ गई कि आज तक जो कुछ उसने किया जो कुछ इसने किया उसमें ये जिन लोगों ने मजे किए, भोगा किसने उस पैसे को?
हम्म।
उन्होंने।
उन्होंने।
ठीक, मजे लिए किसने?
कर्म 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 इजी इक्वल <laughs> जो लेकर आया।
उन्होंने। <laughs> अब सुताई किसकी होगी? अब सुताई किसकी होगी? ये माशे की होगी। ठीक है, अब पढ़ रही है इसको, वो कह रहा है उनसे कि भाई जो मेरे को पढ़ रही है उसमें जरा तुम भी थोड़ा सपोर्ट कर दो यार, मेरे पांच लगेंगे तुम भी पांच लगवा लो।
हम्म।
हम क्यों लगवाएं यार, हमने थोड़ी कहा है तेरे को। उसको समझ में आ गया गेम अपना।
हम्म।
इसलिए एकमात्र शनि ग्रह ऐसा है कि शनि ग्रह जो है ना वो आपका अपना है, किसी और का नहीं है।
किसी और का नहीं है।
मेरा शनि मेरा है, तुम्हारा नहीं है।
हम्म।
तुम्हारा शनि तुम्हारा है, किसी और का नहीं है। कभी शनि को इस चीज से जोड़ के मत देखना कि पिता पिता ने कहा ये कर्म करो तो तुमने कर दिया, माता ने कहा ये कर्म करो तो तुमने कर दिया। कहने दो जो कह रहा है, कर्म तुम्हारा है, तुम्हारा ही रहेगा। इसलिए बृहस्पति की दशा में यदि तुमने उत्पात मचाया है, बृहस्पति की दशा में यदि तुमने उत्पात मचाया है, तो शनि की दशा में वो उत्पात का जो रिजल्ट है, वो जो एक्शन और रिएक्शन है, वो झेलना भी तुम्हें ही पड़ेगा, कोई और नहीं झेलेगा उसको।
हम्म।
हर कोई सही रहेगा। और मेरे पास केसेस हैं, मैं किसी भी बात को किसी आधार पर कहता हूं, ऐसे नहीं कहता। अब जब कुंडलियां देखने का मन नहीं है तब बात अलग है, लेकिन जब देखी है तो साक्षात इन चीजों को पाया है अपने सामने घटित होते हुए। समझ रहे हो? तो जिस दशा में भी, जिस दशा में भी, अब मैं तुमसे कहूं मतलब कि चंद्रमा से पहले महादशा किस ग्रह की आती है बताओ। चंद्रमा से पहले, चंद्रमा जो महादशा आती है उससे पहले किसकी दशा आती है?
हम्म। बुद्धि की आनी चाहिए।
सूर्य की आती है।
हम्म।
सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बृहस्पति, इस तरीके से मंगल, राहु, बृहस्पति, शनि।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो चंद्र से पहले सूर्य की दशा आ गई, राइट।
हम्म।
अब सूर्य क्या है? सूर्य मान अपमान है ना।
हम्म।
तुमने किसी को मान दिया, तुमने किसी को मान दिया, तो जानते हो तुमने क्या किया? तुमने सूर्य को अच्छा कर दिया। किसी को मान देना यानी कि मैं यदि तुम्हें मान दे रहा हूं ना, तो मैं तुम्हारा अच्छा नहीं कर रहा, ये मैं अपना अच्छा कर रहा हूं।
हम्म। हम्म। अपना।
अगर मैं तुम्हारा अपमान कर रहा हूं ना, तो मेरी ये बड़ी भूल है कि मैं तुम खराब कर रहा हूं, मेरा अपना सूर्य बिगड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो जो मान अपमान की थ्योरी है ना, इसको आज के मॉडर्न डे में पता हम कैसे देखते हैं? समझाऊं इसको, थ्योरी को समझोगे हितेश?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आज की डेट में अगर तुम्हें खाना मंगाना पड़ेगा बाहर से, बाहर से डिलीवर करके, तो तुम किससे खाना मंगाओगे?
बताओ किससे मंगाओगे खाना?
ऑनलाइन ऑनलाइन ऐप लाइक जोमेटो, जोमेटो ऑनलाइन ऐप से मंगाएँगे।
जोमेटो ऑनलाइन ऐप से मंगाओगे, ठीक है। अगर मैं आप लोगों से एक सवाल करूं कि आपने खाना मंगाया एक घंटे पहले, आपने खाना मंगाया एक घंटे पहले और आपका खाना अभी तक नहीं आया, तो आप क्या करोगे डिलीवरी बॉय को? क्वेश्चन है, क्या करोगे डिलीवरी बॉय को? हितेश क्या करोगे? सच बोलना, झूठ बोलोगे पकड़े जाओगे।
हम्म,
आज बैठे हैं यहाँ पे, आज तो कोई बात नहीं, क्लास चल रही है तो अच्छे बच्चे बन जाते हैं।
हम्म,
अच्छा बच्चा मत बनना, सच सच बताना क्या करोगे। तुम उस डिलीवरी बॉय को
फोन करके पूछेंगे क्या?
नेगेटिव रिएक्शन दे दोगे, उसको नेगेटिव रेटिंग दे दोगे, बिना ये सोचे कि उसने वो कार्य कैसे किया होगा। और फिर किसी ज्योतिषी के पास एक सवाल लेके जाओगे, चार साल से प्रमोशन नहीं हो रहा है, बहुत मेहनत की थी मैंने,
बिल्कुल सही सही सही।
बहुत मेहनत की थी मैंने, लेकिन मेरे बॉस ने मेरा काम जो है उसको पहचाना नहीं।
हम्म, हम्म,
तुमने भी वो तो जो एक घंटे में बेचारा किस किस अवस्था में तुम्हारे पास खाना लेकर आया, क्या तुमने पहचान करी उसकी कि वो कैसे खाना लेकर आया? अगली बार से जब किसी को नेगेटिव रेटिंग दोगे ना, तो ये ध्यान करके देना कि तुम्हारे सूर्य की धज्जियां उससे पहले उड़ेंगी। किसी को अपमानित करने से पूर्व सबसे पहले ये सोचना कि तुम्हारे सूर्य की धज्जियां तुम कैसे उड़ा। ये कर्मा फिलोसफी है। ये first lord, fifth lord, ninth lord से बहुत ऊपर है। मैंने लोगों को दो छह दस ग्यारह हम बोलते हैं ना, हम बोलते हैं दो छह दस ग्यारह बहुत पैसा कमाएगा, बहुत पैसा कमाएगा, दो छह दस ग्यारह, दो छह दस ग्यारह वाले को तरसते देखा है पैसे के लिए।
हम्म,
ये मानेंगे लोग? हम कहते हैं ना विज्ञान, अरे हर चीज विज्ञान है तो कर्म को डाल दो साइड में, क्या फर्क पड़ रहा है? नहीं पड़ रहा ना। सूर्य की दशा में जिस व्यक्ति ने अपनी पावर, अपनी अथॉरिटी का बहुत गलत यूज किया होगा
हम्म,
और किसी के मान अपमान से पहले एक पल भी विचार नहीं किया होगा, चंद्रमा की दशा उसे उजाड़ देगी।
हम्म,
कहां से उजाड़ेगी? यहां से उजाड़ देगी,
मन से बिल्कुल।
डिप्रेशन में चला जाएगा।
अवचेतन मन नेगेटिव हो गया।
साइकेट्रिस्ट के पास जाके दवाइयां खाएगा।
हम्म।
जो व्यक्ति ये कहता है ना मैं बहुत अच्छा हूं, मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, भ्रमित है वो, उसको उस भ्रम से बाहर आना पड़ेगा। ठीक? तो कभी किसी की अवहेलना करते समय, कभी किसी का अपमान करते समय अपने सूर्य पर विचार करना, भले सूर्य तुम्हारा उच्च का क्यों ना हो, कुछ नहीं करेगा उच्च का सूर्य, सब घुस जाएगा, सब।
हम्म।
फिर समझ में आएगा कर्मा फिलोसफी कुछ और है। इसलिए मैं बार बार बोलता हूं, forms are always superior than the formulas.
बहुत बड़ा
ज्योतिष में जो फॉर्म है ना, वो फॉर्मूले से बहुत सुपीरियर है, बहुत सुपीरियर है। क्यों सुपीरियर है? कि बृहस्पति राहु, जब मैं इस कॉम्बिनेशन पे रिसर्च कर रहा था,
हम्म।
मेरे पास जितना भी समय है उस सारे समय में मैं हर एक कॉम्बिनेशन को डिकोड करके बताऊंगा तुम्हें कि उसके पीछे की विचारधारा क्या है। क्योंकि ज्योतिष में अगर विचारधारा को तुमने नहीं समझा ना किसी ग्रह की, तो बहुत कुछ तुम्हारे से अछूता रह जाएगा। बृहस्पति राहु को क्या कहते हैं बताओ, कौन सा योग कहा जाता है? Tell me.
गुरु चंडा गुरु चंडा।
Guru Chandal, you tell me what is Brihaspati Rahu?
Guru Chand.
Guru Chandal, right?
हम्म।
सुन लिया ये योग सबसे, गुरु चंडाल सुन लिया सबसे, गुरु चंडाल, ठीक है।
हम्म।
बुक में, बुक में पढ़ा है आज तक, सबसे पढ़ा है गुरु चंडाल है। अगर बृहस्पति राहु, अगर बृहस्पति राहु अपनी श्रेष्ठता दिखाने पर आ जाए ना कि योग कितना श्रेष्ठ है, तो ये वो योग है जो एक चंडाल को भी गुरु बना सकता है। बात समझना कि बृहस्पति राहु क्या कॉम्बिनेशन है। ये वो कॉम्बिनेशन है जो एक चंडाल को भी गुरु बना सकता है और एक गुरु को भी चंडाल बना सकता है।
चंडाल बना सकता
Now what is Guru? What is Guru? Guru is your ethics, Guru is your morality.
मोरालिटी।
आपके, आपके उसूल, आपकी मर्यादा बृहस्पति है। अगर ये व्यक्ति बृहस्पति राहु वाला व्यक्ति, बृहस्पति राहु वाले के ट्रेट जानते हो क्या होते हैं? नेगेटिव वाले के
हम्म। हम्म।
नेगेटिव बृहस्पति के ट्रेट जानते हो ये होते हैं, वो जिससे पढ़ा, मान लो मुझसे बृहस्पति राहु पढ़ा,
हम्म। हम्म।
कोई जिसके चार्ट में बृहस्पति राहु है उसको बड़ा अच्छा लग रहा है, अरे क्या पढ़ा रहे हैं, क्या पढ़ा रहे हैं। कहीं नेक्स्ट गया, अरे वो कुछ नहीं बताते यार, उनको पता ही नहीं है कुछ, आप बहुत अच्छे हैं।
हम्म। हम्म।
वो व्यक्ति खुश हो गया, अरे यार क्या है। अब ये तीसरे व्यक्ति के पास गया, अब तीसरे को बोल रहा आप बहुत बढ़िया पढ़ा रहे हैं। अब बताओ, मैं तुमसे एक सवाल करता हूं, सब लोगों से सवाल है, उत्तर देना मेरे को।
हम्म। हम्म।
यहां उसने बृहस्पति को प्रबल कर रखा है कि राहु को प्रबल कर रखा है?
राहु को प्रबल किया हुआ है।
या राहु उसका प्रबल है या बृहस्पति प्रबल है उसका? इतनी तो इतनी तो समझ रखते होगे ज्योतिष की कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा कर रहा है तो किसको प्रबल कर रहा है, राहु को या बृहस्पति को?
हम्म। राहु राहु को प्रबल कर रहा है।
राहु को, राहु को। इसलिए उसने क्या किया, इसने उस गुरु को उस चंडाल से दबा दिया।
हम्म।
अब आ जाओ दूसरे गुरु राहु पर। अब दूसरा गुरु राहु जानते हो क्या व्यक्ति है? जो ठोक बजा के ये कह दे बीच खड़ा होके कि मेरा तुम कुछ नहीं उखाड़ सकते, मेरे को एक प्रतिशत की दिक्कत नहीं है, मेरा गुरु मेरे पीछे खड़ा है, मैं अपने गुरु का तिनका भर भी नहीं हूं। जब ये, और ये सोच है, कहने की नहीं है, कहने की नहीं है, व्यक्त करने की नहीं है कि मैं कहूं कि मेरा गुरु कौन है।
हम्म। बिल्कुल।
अरे मुझे पता है मेरा गुरु कौन है और वो मेरे लिए क्या मायने रखता है वो मैं जानता हूं।
हम्म। हम्म।
अगर वो भावना तुम्हारे अंदर है ना, तो तुम वो गुरु हो, तुम वो चेतना हो जिसने एक चंडाल को, एक राक्षस को भी गुरु में परिवर्तित कर दिया। ये बृहस्पति राहु है।
हम्म।
अगर हम इसको गुरु चंडाल कह सकते हैं तो इसको चंडाल गुरु भी तो कह सकते हैं।
बिल्कुल वाइस वर्सा बिल्कुल पॉसिबल है।
अगर सिक्का, अगर सिक्का मेरे हाथ में है तो उसमें हेड और टेल दोनों है।
हम्म।
हमेशा हेड या हमेशा टेल नहीं रहता, दोनों है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जिस व्यक्ति ने उसको पढ़ लिया, जिस व्यक्ति ने भी अपने जीवन काल में इस योग को पढ़ा ना, उसको जीवन में एक ही चीज लगी कि यार तू कोई बहुत बड़ा पापी है जो ये योग ले आया।
<laughs>
<laughs> समझ रहे हो? तो तू कोई बहुत बड़ा पापी है जो ये योग ले आया। जबकि मैं ये कहता हूं कि यदि आपके चार्ट में बृहस्पति राहु है और आपकी अपने गुरु में अटूट आस्था है, अपने गुरु के अंदर आपका अटूट विश्वास है, यकीन मानना, यकीन मानना, आपकी जो मर्जी दशा आ जाए, जो मर्जी अंतर्दशा आ जाए, आपके ऊपर से वो डिवाइन जो पावर है, जो ग्रेस है, जो ब्लेसिंग है, जो गुरु की दृष्टि है, जो गुरु की कृपा है, वो कभी कम नहीं होगी।
हम्म, हम्म, ग्रेस। हम्म,
ये आपके ऊपर है, ये आपके ऊपर है।
समझ रहे हो बात को? मैं बृहस्पति राहु का एक एग्जाम्पल दूं तुम्हें, लेटेस्ट एग्जाम्पल दूं।
हम्म, हम्म,
चलो, कितने लोगों के चार्ट में बृहस्पति राहु है बताओ मेरे को।
मेरा भी है।
तुम्हारा तो बृहस्पति केतु है, मंजीत का बृहस्पति केतु है, आई थिंक, uh, अभिनव का बृहस्पति राहु है, है ना?
हम्म,
अभिनव का बृहस्पति राहु है, और आई थिंक किसका बृहस्पति राहु है, हम्म,
इसका सौरभ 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 का
किसका नहीं, विधि का बृहस्पति केतु है, सौरभ का बृहस्पति राहु है, सौम्या का बृहस्पति राहु है, ठीक, अ, अभिषेक का बृहस्पति राहु है, ठीक है, और, और किसका है, रुको याद करने दो थोड़ा, हम्म, आरवी का बृहस्पति राहु है, ठीक, और, और किसका है, और बहुत से लोग हैं मेरे को याद आ रहा है, लेकिन अब मैं बृहस्पति राहु के बारे में एक चीज बताऊंगा, ठीक है।
सौरभ का केतु राहु है।
जितने भी लोगों का बृहस्पति राहु साथ है या ट्राइन में है या बृहस्पति से नेक्स्ट हाउस में राहु है, एक, एक, एक मैजिक ट्रिक बताता हूं तुम्हें, मैजिक ट्रिक।
हम्म,
इंस्टा यूज करते हो? इंस्टा, इंस्टा, इंस्टाग्राम रील्स देखते होगे, कभी कभार देख लेते होगे, मैं भी कभी कभार देखता हूँ।
हम्म, हाँ, इंस्टाग्राम। हाँ, कभी कभार, कभी कभार, कभी कभार, <laughs> कभी कभार आ रहा है।
मेरा स्क्रीन टाइम जो है दिन का दस मिनट पंद्रह मिनट है, इससे ज्यादा नहीं है, ठीक है।
हम्म,
वैसे तो मैं फोन ही नहीं उठाता, ठीक ना फोन उठाता हूँ ना मैसेज देखता हूँ, बट सीधा फिर भी कभी कभी जैसे हो गया यार चलो टाइम पास कर लेते हैं, तो इंस्टा पे अपना लग जाते हैं।
हम्म,
तो मैं एक बात बता रहा हूँ, बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये सब लोग मानेंगे जिनका बृहस्पति राहु है और अच्छा काम कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है, गलत नहीं, अच्छा काम कर रहा है।
हम्म,
तो ये लोग कौन है कि मान लो इनको कोई प्रश्न का उत्तर चाहिए, अरे यार हम फंस गए, हम फंस गए, अब हम क्या करें।
हम्म, हम्म,
बृहस्पति राहु हो तुम और तुम्हारे मन में एक चिंतन चल रहा है, चिंतन क्या, हम फंस गए, हम क्या करें।
हम्म, हम्म,
आप रील देख रहे हो, अचानक से कोई रील आपके सामने पॉपअप होगी, उस, उस रील में आपका उत्तर होगा,
सोल्यूशन उत्तर हो, divine grace automatically pops up, चाहे किसी भी माध्यम से हो, होता ही है।
उत्तर होगा, हंड्रेड परसेंट उत्तर होगा। बस ऑब्जर्व हो जाए, हाँ ऑब्जर्व हो जाए कि हाँ ये, ये, ये उत्तर है, ये उत्तर है मेरा,
हाँ, उतना टाइम तो देना ही पड़ेगा वहाँ। रुके हो नहीं।
ठीक। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं एक टाइम बड़ा द्वंद में था, करूं ना करूं, करूं ना करूं, करूं ना करूं, अचानक से वो भगवान श्री कृष्ण के कुछ श्लोक आते रहते हैं। अब मैं क्या कह रहा हूं, करूं ना करूं, करूं ना करूं, उनका एक श्लोक आता है, अचानक से पॉपअप होता है, मेरा बृहस्पति राहु ट्राइन में, जिनका ट्राइन में वो समझेंगे इस बात को। अचानक से रील आती है, वो अपने शब्द बोलते हैं, कहते हैं जिस मन में द्वंद चल रहा हो, जिस मन में द्वंद चल रहा हो, जब तक वो द्वंद शांत ना हो जाए और मन स्थिर अवस्था में ना आ जाए, ऐसे में कोई भी निर्णय लेना बहुत ही बुरे परिणाम आपके जीवन में ला सकता है। You got the answer, you got the answer through Instagram, where people used to see beautiful places, beautiful songs, beautiful people. जहां इतना कुछ ब्यूटीफुल है वहां आपको ब्यूटीफुल मैसेज मिल रहा है। That is Jupiter Rahu. Nobody else can give you such a beautiful answer. Brihaspati Rahu से आपको वो उत्तर मिलेगा। चेक कर लेना अगर मेरी बात झूठ। आज समय निकालना, जिस भी प्रॉब्लम में हो उसके लिए समय निकालना। Just go through those reels and see whatever is happening. मेरा काम तुम्हें तुम्हारे रिजल्ट बताना नहीं है, मेरा काम तुम्हें यह बताना है कि तुम्हारे अपने प्रश्नों के उत्तर तुम्हें स्वयं कैसे प्राप्त होंगे। मेरा काम वो है। बाकी जो लोग कुंडलियां दिखाने वाले हैं, तुम लोग मुझसे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट लोग हो, तुम मेरे से ज्यादा अच्छे सॉल्यूशंस उनको दे दोगे, राइट? तो मैं तो दूंगा नहीं, तुम ही दे दोगे।
हम्म।
लेकिन जब तुम्हारे सॉल्यूशंस की बात आएगी तब तुम किसके पास जाओगे? तब तुम इन रील्स को, इन वीडियोस को, इन चीजों को देख लेना, ये तुम्हारे बहुत काम आएंगी।
हम्म।
इसलिए किसी और को सुधारने की मुहिम नहीं चल रही है, ये स्वयं में परिवर्तन लाने की और तुम में परिवर्तन लाने की मुहिम चल रही है। समझ गए बात को? तो शनि क्या है? शनि वो कर्म है जो सिर्फ तुम्हारा है और किसी का नहीं। राहु क्या है? राहु चिंतन है कि हम किसी चीज पर चिंतन कर रहे हैं या नहीं कर रहे। चिंता नहीं, फिर मैं बोल रहा हूं, चिंता कर रहे हो राहु को नेगेटिव कर रहे हो, चिंतन कर रहे हो राहु को पॉजिटिव कर रहे हो, राइट?
बिल्कुल, फियर को ना देख करके हम सोल्यूशन की तरफ अग्रसर होते हैं।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। और अभी नक्षत्र का हमने कुछ किया नहीं है, बहुत ज्यादा है, बहुत छोटा विचार कर रहे हैं हम।
हम्म। हम्म।
केतु को कैसे सही करोगे? How you will correct your Ketu? Ketu को करेक्ट कैसे करोगे?
जो हमने इनिशियली बात करी थी कि कोई चीज लिखनी है और फिर मैनिफेस्ट होने के लिए छोड़ देनी है।
ठीक है, यही है केतु का विचार।
एक विचार तो यही है।
एक विचार यही है,
हाँ, कि छोड़ना हाँ, जाने दे, हाँ, let go.
जाने दे। कौन सा विचार है? जाने दे, छोड़ दे। कौन है?
केतु।
केतु है।
हम्म।
रेस्टोरेंट वाली स्टोरी सुनी है? रेस्टोरेंट वाली स्टोरी सुनी है? नहीं सुनी? सुनोगे? चलो टाइम बहुत हो गया, आई थिंक। कितना हो गया?
सत्रह, सत्रह, दस सत्रह हो गए, दस सत्रह या अठारह,
टाइम है अभी टाइम है।
दस सत्रह हो गए। तो रेस्टोरेंट वाली कहानी सुनेंगे सब लोग?
दस उन्नीस हो गए। तो सुना दो सर, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ सुना
अरे नहीं, मैं तुम लोगों को तो सुना दूंगा, बाकी लोग बैठे हैं उनसे पूछ रहा हूं कि सुनेंगे?
हाँ, वो वही वही। <laughs> क्या लिखना
सुनेंगे, ठीक है?
वो ना नहीं कहेंगे।
नहीं नहीं, जिनको नहीं सुननी वो भाई छोड़ दो, क्योंकि अब सिर्फ स्टोरी चल रही है। जिनको सुननी है आप लोग सुनते रहिएगा। हितेश नाम का व्यक्ति एक रेस्टोरेंट खोलता है। सब लोग ये कहेंगे कि यार हितेश को छोड़ के कोई और नाम नहीं आ रहा।
हम्म, हम्म,
तो हितेश नाम का व्यक्ति एक रेस्टोरेंट खोलता है। सोचता है भाई रेस्टोरेंट खोला है, बहुत अच्छी चीजें जो हैं जीवन में अब होंगी, अब मैं पैसे वाला बनूंगा, अब मेरे, मेरा काम अच्छा चलेगा, मेरा जीवन व्यापन बहुत अच्छा होगा, तो ये रेस्टोरेंट खोल लेता है। तो ठीक सामने मलव की भी अपनी एक शॉप होती है। तो मलव अपनी शॉप पे बैठा बैठा हितेश की जो रेस्टोरेंट में गतिविधियां होती रहती है उनको देखता रहता है, देखता रहता है। तो मलव क्या देखता है कि रोज 12 से 2 बजे के बीच, रोज 12 से 2 बजे के बीच हितेश के पास बहुत भीड़ आती है लोगों की, खाने वाली, जो लोग खाना खाने आते हैं वो बहुत भीड़ आती है हितेश के पास।
हम्म, हम्म,
तो मलव देखता उस भीड़ में से एक, उस भीड़ में से एक व्यक्ति बड़ा फटे हाल, तंग हाल, अपने हाथ को आगे करता है और हितेश से खाना छीन के और पीछे करके चला जाता बिना पैसे दिए। फिर अगले दिन मलव देखता है कि 12 से 2 के बीच का समय हुआ, भीड़ आई, उस भीड़ में से वो व्यक्ति आया, वो व्यक्ति जो है उसको खाना लिया और ले गया।
हम्म। फिर दोबारा से वैसे ही वही चला गया।
एक महीने बाद हिसाब जब करने की बारी आई तो हितेश अपनी बैलेंस शीट बना रहा था, हिसाब कर रहा था। तो मलव उसके पास आया, मलव उसको बोला अरे यार बड़ा मूर्ख आदमी है, तू देख नहीं रहा तेरे रेस्टोरेंट में क्या चल रहा है।
हम्म,
वो कहता क्यों भाई? कहता रोज तेरे रेस्टोरेंट में 12 से 2 के बीच जब भीड़ आती है, एक व्यक्ति आता है और वो तेरा सब खाना बिना पैसे दिए ले जाता है। कहता मैं जानता हूं, लेकिन मैं सोचता हूं जाने दो। क्यों? क्योंकि इस दुनिया में एकमात्र यही वो व्यक्ति है दिन रात ये दुआ करता है कि कब 12 से 2 बजे और इस व्यक्ति के होटल में वो भीड़ आए।
और भीड़ है, भीड़ है।
जाने दो,
हम्म,
जाने दो। तो जानते हो केतु क्या होता है? केतु वो होता है जो हर क्षण को कहता है जाने दो। आपको जीवन में दो तरह के व्यक्ति मिलेंगे, दो लोग मिलेंगे। एक वो जो कहेंगे मैं अपनी मेहनत से ऊपर आया हूं, I did this, I did that, I did ये, I did ये। अपनी मेहनत को बहुत आगे रखते हैं। और साइंस, साइंस के लोग हैं ना, विज्ञान के लोग हैं, they know विज्ञान, they are very scientific, उनका इंटेलेक्ट बहुत अच्छा होता है, इंटेलिजेंट होते हैं।
हम्म।
Basically we call them genius, we call them intelligent, they are very, they are the intellectual class of India. But on the other hand we have some people जो लोग बड़े मस्ती में रहते हैं, बहुत मस्ती में रहते हैं। और जैसे मैंने कल लिखा था ना एक जगह कि बेफिक्री बड़ी विरासत में मिलती है, बहुत महंगी चीज है बेफिक्री, याद रखना।
हम्म।
अगर आपको ईश्वर ने बेफिक्र बनाया है तो सबसे दौलतमंद इस दुनिया के व्यक्ति आप हैं, क्योंकि ये बेफिक्र व्यक्ति कब क्या कर दे ये स्वयं उसको भी नहीं पता।
हम्म।
बहुत दौलतमंद होता है ये व्यक्ति जो बेफिक्र हो, दौलतमंद not in that sense, in other sense.
हम्म।
तो कोई व्यक्ति जो ये कहे कि मेरे जीवन में जो मैंने कमाया है, जो मैं इस लेवल पर आया हूं, मेरा कमाया नहीं है, पता नहीं किसका भाग्य मुझे यहां लेकर आया है, या किसके भाग्य से मैं खा रहा हूं, या वो कौन व्यक्ति है जो हर दिन बारह से दो मेरे लिए दुआ करता है कि कब इसके रेस्टोरेंट में भीड़ आए। कुछ लोग ऐसे भी भेजता है ईश्वर जो इस विचार के साथ अपना जीवन जीते हैं कि न जाने कौन मेरा भाग्य चला रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जो पशु मैं अपने घर में लाया हूं, जिसको मैं पाल रहा हूं, ये मेरे भाग्य का कारण है।
हम्म।
कहीं ऐसा तो नहीं कि जिसको मैं ये अपना एम्प्लॉय कह रहा हूं, ये मेरे भाग्य का कारण है। ये वो लोग हैं जो केतु ड्रिवन है। और ये बेफिक्रे जानते हो क्यों होते हैं?
हम्म।
ये बेफिक्रे इसलिए होते हैं, ये अपना मानते ही नहीं किसी चीज को। ये कहते हैं मेरा है ही नहीं, मैंने कुछ किया ही नहीं ऐसा, तो मैं कैसे कह दूं ये सक्सेस मेरी है, मैंने मेहनत की ही नहीं तो मैं कैसे कह दूं ये पैसा मेरा है।
हम्म। हम्म।
These are those kind of people, they are the Ketu driven people. Now if you have that, if you have that जाने दो attitude, if you have that attitude कि चल रहा है चलने दो यार, जो होगा देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, खाने कमाने के लिए तो ईश्वर ने सबको दिया है, जब चोंच दिए तो दाना वो दे ही देगा।
हम्म।
That is Ketu attitude, that is the remedy of Ketu,
हम्म।
right. तो ये केतु का रेमेडी है। शनि क्या है? आपका स्वयं का कर्म है। राहु क्या है? चिंतन है। और केतु क्या है? जाने दो है।
जाने
ये चार प्लेनेट है, चंद्र, शनि, राहु, केतु।
दो। केतु।
आज के बाद कभी इनको अच्छा या बुरा कहना मत, क्योंकि इनकी अच्छाई बुराई समझा दी है आपको क्या है।
ठीक, अब आपको केतु वाली वीडियो और अच्छी लगेगी, अब समझ में आएगा क्यों केतु श्रेष्ठ है। ठीक है, हम अपना चिंतन या मनन या कह लें डिस्कशन कंटिन्यू रखते हैं। नेक्स्ट थर्सडे हम केपी क्लास फिर करेंगे और सैटरडे को हम किस घर की बात करने जा रहे हैं? सैटरडे को पुरुषार्थ की, पुरुषार्थ की कि आपका पुरुषार्थ क्या है, पुरुषार्थ बदलता कैसे है, पुरुषार्थ से जुड़ी हुई चीजें क्या है, हम उनके बारे में बात करेंगे।
पुरुषार्थ। हम्म।
ठीक है, तो आप जो चंद्रमा के नक्षत्र वाली चीजें मैंने बताई उस पर विचार कीजिएगा, उसको देखिएगा, और यदि जीवन में कोई भी परिवर्तन आ रहा है तो ईश्वर को धन्यवाद कीजिएगा। बस इतना ही। ठीक है जी, तो आज के लिए इतना ही। शुभ रात्रि, जय श्री राम।
जय श्री राम।